Welcome मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, राइस स्मार्ट के online platform RiseSmart Hindi पर संजीव आर्य यानी मैं करता हूं आप सभी का स्वागत। और जैसे कि आप सभी को पता है, हम कर रहे हैं तैयारी KVS 2023 की, और इसी तैयारी में आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपका जो सिलेबस दिया हुआ है उसके अंदर भी एक पर्टिकुलर पॉइंट बनाकर दिया हुआ है, और वो जो है वो होगा हमारा इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स। ठीक है, आज हम बात करेंगे भाई इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स की या अनुदेशक उद्देश्यों की। ठीक है, तो आज हम इसकी बात करने वाले हैं और इसी के अंतर्गत हम समझेंगे आज Blooms Taxonomy के बारे में भी। जी हाँ, ब्लूम ने जो वर्गीकरण किया उसके बारे में भी, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। ठीक है, तो भाई चलते हैं फटाफट से। आ, मैं कंप्यूटर महोदय जी से कहूंगा कि थोड़ा सा जो है साइज बढ़ा दें, ठीक है, क्योंकि बहुत छोटा साइज का रखा है, तो ताकि मैं क्लियरली जो है आप सभी से रूबरू हो पाऊं। तो भाई यहां पर जो है आप आज का जो टॉपिक है हमारा इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स, उसको करते हैं फटाफट से स्टार्ट। और जी हाँ, इसमें जो है सबसे पहले तो आपको पता ही है भाई, सबसे पहले आता है थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मेरा। आपको पता ही है भाई मेरा नाम क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, my experience and my various achievements भाई। ठीक है, कंप्यूटर महोदय जी थोड़ा सा साइज बढ़ाइए प्लीज। ठीक है जी, साउंड एको कर रही है, कुछ ऐसा है क्या भैया? अगर साउंड एको कर रही है तो प्लीज एक बार कंफर्म करेंगे, ठीक है, या सभी को अगर साउंड ठीक ठाक आ रही है तो वो भी बता दीजिए। ठीक है, मतलब पिक्चर कैसी आ रही है, वीडियो क्वालिटी कैसी है और साउंड कैसी है, वो सभी चीजें एक बार भाई क्लियर कर देंगे तो मैं भी इजीली फिर आगे चल पाऊंगा। हाँ, थोड़ा साउंड को ठीक कर रहे हैं भाई, चलिए, हाँ शायद सच में ही को कर रहे थे। ठीक है, तो चलिए, साउंड क्लियर सी नहीं आ रही है जी, एको है कह रहे हैं भैया, साउंड not okay. Computer महोदय जी साउंड को करिए ओके, उसके बाद करते हैं क्लास को स्टार्ट। शाबाश, जल्दी से कर दीजिए। जी हाँ, अब एक बार कंफर्म करेंगे प्लीज कि मेरी जो साउंड है वो क्लियर है या नहीं है, या अभी भी एको कर रही है। आ, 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 आपको भी गायब कर दिया इन्होंने तो। अरे नहीं भैया, हम गायब नहीं होने वाले हैं। ठीक है, अब ओके है बिल्कुल जी, थैंक यू सो मच। अगर साउंड ओके है तो, और कंप्यूटर महोदय भी थोड़ा साइज भी बढ़ा दीजिए, ठीक है, ताकि भाई मुझे पता चलता रहे क्या है। जी बिल्कुल बिल्कुल, अब क्लियर है जी। रितु शर्मा जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अब हमारे साथ वो जुड़ चुके हैं भाई मोना और पूजा आर्य, प्रीति कौशिक, शारदा सोलंकी, रितु शर्मा, रेनू यादव एंड गुरलीन एंड कमलिका मुखर्जी जी, very good. Neelam Sehrawat ji good afternoon आपको। एंड हाफ गेमर जी भी कह रहे हैं आप ठीक है जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल। कमलिका जी कह रहे हैं नॉट क्लियर येट, अगर अभी भी क्लियर नहीं है तो एक बार कंफर्म कर देंगे, ठीक है। चलिए जी, हेलो दीपा कुमारी जी, कैसी हैं आप? जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा ठीक हुआ कह रहे हैं, कंप्लीट ठीक नहीं हुआ है, कुछ ऐसा कहा जा रहा है। तो भाई एक बार थोड़ी सी क्लास स्टार्ट कर लेते हैं, उसके बाद में आप देख लेते हैं कि भाई अगर नहीं हुआ है ठीक तो कर लेंगे उसको भी। चलिए जी ठीक है, तो भाई जो है आज का जो हमारा टॉपिक है इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स है, उसी से रिलेटेड हम बात करेंगे कि भाई क्या, पहली बात को समझ लेते हैं भाई इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। भाई जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं, सीधा सीधा शब्दों में कहें कि जो हम टीचिंग करते हैं, ठीक है, जो हम बच्चों को बातें बताते हैं, उसका उद्देश्य क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, भाई क्यों बता रहे हैं बातें, ठीक है। तो भाई इस बारे में एक मीटिंग होती है, मीटिंग में कहा जाता है कि भाई हम जो भी बच्चों को सिखाएं, जो भी बच्चों को बताएं, उसका कोई ना कोई एक पर्टिकुलर फिक्स्ड उद्देश्य होना ही चाहिए, ठीक है जी। माइक दूर करें सर, कुछ ऐसा कह रहे हैं भैया, माइक तो मैं लगभग लगभग यहीं पर रखता हूं और मेरे से तो काफी दूरी है, ठीक है। क्या कुछ समस्या है? एक बार भाई कंप्यूटर महोदय आए हैं, वो थोड़ा सा देख रहे हैं कि अगर शायद कुछ प्रॉब्लम है तो। वॉइस आज अलग लग रही है, चलिए चलिए, आपकी मैजिकल वॉइस नहीं मिल रही है, अलग लग रही है। चलो जी, अगर ऐसा है अब एक बार कंफर्म करेंगे कि क्या मेरी आवाज वही है जो हमेशा होती है या आज कुछ अलग है। अगर अलग है तो भाई उसको थोड़ा सा करते हैं ठीक। हाफ गेमर्स जी मतलब महविश जी, मैं बहुत अच्छा हूं, बाकी आप बता दीजिए भाई कैसा हूं मैं या कैसा दिख रहा हूं, मतलब चलिए अलग है, अब आ रही है पहले वाली वॉइस। चलिए जी, now awesome, very good very good ji, thank you so much, आपने बताया, ओके है, अब ओके है, एकदम ठीक है ठीक है। चलिए जी चलिए जी, परफेक्ट नाउ. चलिए भाई, थैंक यू सो मच बताने के लिए। आज है अलग, अभी भी अलग है तो भाई बता देना, बाकी सभी कह रहे हैं ठीक। तो भाई फटाफट चलते हैं जो हमारा टॉपिक है उसके ऊपर। और जैसा कि मैंने किया शुरुआत, मैंने कहा कि भाई अगर हम कुछ भी कर रहे हैं तो उसका कोई ना कोई तो उद्देश्य तो होगा ना, ठीक है। तो भाई बच्चे के जो नीड्स है या जो सोशल, जो सोसाइटी की जो नीड्स है, जो सोशल नीड्स है, या जो हमारी कंट्री की नीड है, या जो एक मानवता की नीड है, उन्हीं को ध्यान में रखकर ही तो ऑब्जेक्टिव्स बनाए जाएंगे।
पॉइंट नंबर वन, ठीक है। तो अब वो जो ऑब्जेक्टिव्स जो हम बना रहे हैं उनको हम किस किस तरीके से हम बांटेंगे, कुछ ऐसा है आज हम सीखेंगे। पहली बात हम हल्की सी थ्योरी करेंगे, उसके बाद में हम जानेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को, ठीक है। और क्वेश्चंस जो है वो अच्छे खासे होने वाले हैं, थोड़ा सा अपना कमर कस के बैठ जाना, ठीक है। गलतियां जितनी भी करनी है यहीं कर लेना, एग्जाम में मत करना, ठीक है जी। आवाज गूंज रही थी, अब तो नहीं गूंज रही ना ऋषभ रियान जी, प्लीज एक बार भाई चलिए, ठीक है। तो भाई प्लीज एक बार कंफर्म करेंगे। अब यहां पर देख लेते हैं, in a meeting in APA, ठीक है। पहले यहीं से शुरुआत कर देते हैं भाई, चीजों को समझना समझाना क्या है क्या नहीं है। पहली बात तो आपको एपीए की फुल फॉर्म का पता होना चाहिए, और वो क्या है भैया, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन, ठीक है जी, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि भाई ये एपीए है कहां पे, तो ये एपीए है भैया वॉशिंगटन, वॉशिंगटन डीसी में, ठीक है जी, मतलब कहें तो अमेरिका में, ठीक है भाई। अमेरिका में वॉशिंगटन डीसी में जो एपीए है, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन, वहां पर एक मीटिंग होती है। इसके बारे में मैं एक दो और एडिशनल इंफॉर्मेशन दे देता हूं आपको कि भाई ये जो एपीए है, ठीक है, ये जो एपीए है इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी भैया जी स्टैनले हॉल ने, ठीक है जी, जी स्टैनले हॉल ने इसकी स्थापना की है 1892 में, ठीक है जी। अठारह सौ बानवे में जी स्टैनले हॉल ने इसकी स्थापना की, किसकी भाई, एपीए, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन, ठीक है। और जी हाँ, ये हमारे वही जी स्टैनले हॉल हैं जिन्होंने कहा था क्या, adolescence is the period of stress and storm, ठीक है जी, adolescence is the period of stress and storm. बड़ी ही भाई फेमस क्यूटेशन है कि भाई जो किशोरावस्था है वह तनाव वह तूफान की अवस्था है, आंधी तूफान की अवस्था, अलग अलग बुक्स में अलग अलग मिलता है, आपने पढ़ा होगा। जी हाँ, ये वही जी स्टैनले हॉल है, इन्होंने ही स्थापना की थी किसकी, ए पी ए की, ठीक है। थोड़ा सा और अगर एक एडिशनल बता दूं भाई जी स्टैनले हॉल के बारे में, ठीक है, तो भाई इन्होंने क्या था, फर्स्ट पहली बार क्या किया था, साइंटिफिक वे दिया था किसको, टीचिंग के लिए, ठीक है, कि भाई जो टीचिंग होनी चाहिए वो साइंटिफिक तरीके से होनी चाहिए। हाँ, एडोलेसेंस जो है इनकी बुक का नाम है। अगर पूछा जाए कि भाई बुक का नाम क्या है जी स्टैनले हॉल की, तो भाई सिंपल सी बात है, adolescence is the period of stress and storm. तो भाई बुक का नाम भी क्या है, क्योंकि इन्होंने एडोलेसेंस के बारे में बताया है, एडोलेसेंट्स के बारे में बताया है, तो भाई इनकी जो बुक का नाम है एडोलेसेंस, ठीक है, किशोरावस्था ये हम कह सकते हैं अगर बुक की बात करें तो। अब जैसा कि मैंने कहा कि भाई इन्होंने क्या कहा कि भाई जो हमारा जो टीचिंग होना चाहिए वो साइंटिफिक होना चाहिए, मतलब सिस्टमेटिक होना चाहिए। इन्होंने उसको एक स्वरूप दिया और उसके लिए, उसके लिए इन्होंने क्या किया, फर्स्ट, ये चीजें भाई लिखने की है, थोड़ा सा रिलेट कर लेना चीजों को, लिखते चलोगे, थोड़ा सा नोट करते चलोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है जी। इन्होंने क्या किया, फर्स्ट मतलब दुनिया की पहली वर्कशॉप, ठीक है जी, पहली वर्कशॉप आयोजित की, किसको लेके, टीचिंग को लेके। वर्कशॉप का मतलब है जहाँ पर काम करना सिखाया जाता है कि भाई देखिए हमें पहले ये करना चाहिए, उसके बाद हमें ये करना चाहिए, फिर ये करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से इन्होंने एक वर्कशॉप, वर्कशॉप जो है वो आयोजित करी और उस वर्कशॉप का जो नाम था, उस वर्कशॉप का जो नाम था वो क्या था, पेडागोजिकल। अरे भाई क्या हो रहा है, राइटिंग अच्छी करने के चक्कर में चीजें इधर उधर पहुँच जाती हैं कई बार। उसका नाम क्या था भैया, पेडागोजिकल सेमिनरी। ठीक है जी, याद रखेंगे इस बात को भी कि जो फर्स्ट वर्कशॉप थी या फर्स्ट पेडागोजिकल वर्कशॉप थी उसका नाम क्या था, पेडागोजिकल सेमिनरी। ठीक है, किसने की थी, जी स्टैनले हॉल ने की थी। ठीक है, वहीं अगर मैं कहूँ एपीए की स्थापना किसने की, again G Stanley Hall, APA, American Psychological Association. ठीक है, अब थोड़ा सा और आगे चल पड़ते हैं भाई। ठीक है, आ, अगर बात करें कि भाई एपीए के जो फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे, एपीए, ठीक है, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे, तो अगेन आपका आंसर भाई यही है, इन्होंने ही स्थापना की और यही इसके क्या थे, फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। ठीक है, स्ट्रेस एंड स्टोम, हाँ स्ट्रोम है दीप, दीपा कुमारी जी, ठीक है, तो स्ट्रोक नहीं है, स्ट्रोम। ठीक है, तो भाई आ, फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे, हमारे जी स्टैनले हॉल थे। वहीं अगर कहा जाए कि भाई फर्स्ट लेडी प्रेसिडेंट कौन थी, ठीक है जी, अगर कहा जाए कि भाई आ, इसके एपीए की फर्स्ट लेडी प्रेसिडेंट कौन थी, तो उनका नाम भी आप लिख सकते हैं भैया, मैरी विटॉन्स कैल्किन। ठीक है जी, ये क्या है, फर्स्ट लेडी प्रेसिडेंट है किसकी, एपीए की। ठीक है जी, first lady president of APA Mary Whiton Calkins. ठीक है, यहां तक बात आ रही है आपको समझ में। ठीक है, और अगर कहें कि भाई मैरी विटन्स कैलिकन्स ने एक बुक भी लिखी थी और उस बुक का नाम क्या था, an introduction to psychology, ठीक है। तो ऐसी अगर शब्द आ जाते हैं कि भाई एन इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी किसने लिखी, then your answer is Mary Whiton Calkins, ठीक है। फर्स्ट लेडी प्रेसिडेंट किसकी? एपीए की, ठीक है। तो अभी ये क्या थी भाई, थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज थी, ठीक है। आपको अगर लगता है वैल्यूएबल है, क्योंकि ऐसी चीजें भी आपके एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। ये क्या है भाई, ये एपेक्स बॉडी है पूरे वर्ल्ड में। अगर कहीं भी साइकोलॉजी के क्षेत्र में कहा जाए कि भाई सबसे ऊपर जो है बॉडी कौन सी है, then your answer will be APA, American Psychological Association को माना जाता है कि हाँ भाई ये कुछ है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसके बारे में मैंने एडिशनल इंफॉर्मेशन दी। अब चलते हैं फटाफट से अपना जो आज का टॉपिक है इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स पे। तो भाई क्या हुआ एपीए में, क्या हुई भाई, मीटिंग हुई और वहां पर क्या डिसाइड किया, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा था, गुड आफ्टरनून कर रहे हैं भैया, चलिए कोई बात नहीं, हो जाती, ठीक है। गुड आफ्टरनून कर रहे हैं भाई अनिल जी, कैसे हैं आप? हाँ नोटेड कर लिया, बड़ी अच्छी बात है, ठीक है। तो भाई it was decided that some objective should be fixed, कि भाई कुछ ऑब्जेक्टिव्स को हमें क्या करना चाहिए भैया, फिक्स करना चाहिए, for students and teachers to guide them, ठीक है। These objective should be set in the form of learning domains, और ये जो ऑब्जेक्टिव्स है ना, इनके लर्निंग डोमेन्स के अकॉर्डिंग होने चाहिए, सेट करने चाहिए। यहां तक बात ठीक है। अब यहां से बात चलती है किसकी, यहां से बात चलती है हमारे सर बेंजामिन सैमुअल ब्लूम की, ठीक है जी। आपने सुना होगा Blooms Taxonomy, ठीक है। अब यहीं से काम शुरू होता है किसका, ऑब्जेक्टिव्स का, ठीक है जी। अब ये जो है भाई, इन्होंने क्या किया 1956 में, 1956 में एक बुक आती है इनकी, एक बुक आती है, क्या नाम क्या है भाई, taxonomy of, taxonomy of educational objectives, ठीक है जी। टैक्सोनॉमी का मतलब कुछ नहीं होता, टैक्सोनॉमी होता है वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन, है ना। तो भाई क्लासिफिकेशन किया इसने किसका, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स का, ठीक है। बुक का नाम आपको याद रखना है भैया, कब आई है, 1956 में आई है। टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स के नाम से पुस्तक लिखी, जिसमें उन्होंने संज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों को समझाया। इस बात को याद रखेंगे कि अगर हम कहें कि भाई बी एस ब्लूम या बेंजामिन सैमुअल ब्लूम ने कौन से पक्ष दिए हैं, तो भाई यहां पर जो है समझा जाए तो संज्ञानात्मक पक्ष के बारे में उन्होंने बताया था 1956 में, ठीक है, यहां तक बात ठीक है। अगर बातें समझ में आई हो तो एक बार भाई थम्स अप कर देना, मुझे ये ना लगे कि भाई मैं अकेला अकेला ही, ठीक है, कुछ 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 बता रहा हूं और आपको कुछ समझ में आ ही नहीं रहा है, कुछ पल्ले वल्ले पड़ भी रहा है या नहीं, एक बार बता देना भाई, ठीक है।
और भाई जो वीडियो है उसको शेयर वेयर कर दो, ठीक है। मुझे जो है संख्या थोड़ी सी कम लग रही है, अगर नहीं किया है तो प्लीज शेयर करें, फिर हम आगे जब क्वेश्चंस पे आएंगे तो ताकि क्वेश्चंस जितने ज्यादा तक पहुंच पाए रीच उतनी मैक्सिमम तक हो सके, ठीक है। चलिए भाई, यहां तक बात आ रही समझ में, अब आगे चलते हैं, ठीक है। ये है भैया हमारे बेंजामिन ब्लूम, ये उनकी फोटो है, ठीक है जी। और ये उनका क्या है भैया, ठीक है, आप समझ रहे हैं 1913 में इनका जन्म हुआ और 1999 में, है ना, 99 में इनकी मृत्यु हुई। ये जो 99 है इसको थोड़ा सा याद रखेंगे क्योंकि जब इसमें संशोधन हुआ है वो हुआ है 2001 में, ठीक है जी। जो इन्होंने दिया था टेक्सोनोमी उसमें संशोधन हुआ है कब, 2001 में, मतलब आफ्टर his death, ठीक है, उनकी मृत्यु के 2 साल के बाद इसके अंदर संशोधन हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब उनके कार्यकाल तक वही चल रहा था। बेंजामिन ब्लूम ने कभी भी उस चीज को चेंज नहीं किया था, इस चीज को आप रखेंगे याद, ठीक है। चलिए भाई आगे चलते हैं फटाफट से, हाँ आगे देख लेते हैं भाई। आपको पता है भाई डोमेन्स कितने हैं, 3 डोमेन है। ऐसा एक फालतू सा प्रश्न भी है क्योंकि एग्जाम में आया है तो मैं भी लेके आया हूं, वो आपको करने में बड़ा अच्छा लगने वाला है, ठीक है। तो मतलब क्या है कि 3 डोमेन्स होते हैं, ठीक है, 3 डोमेन्स हैं। कौन से कौन से, एक बार तब तक आप टाइप करिए, तब तक यहां पर भी आ जाते हैं। और उनको हम जानते हैं किसके नाम से, 3H के नाम से, ठीक है, 3H के नाम से। ये आ गया जी 3H, ठीक है। अभी जो 3H है ये कौन से कौन से होते हैं भैया, ये होते हैं हेड, हार्ट एंड हैंड, ठीक है जी। हेड, हार्ट एंड हैंड, ये 3 हमारे डोमेन है भैया अलग अलग, ठीक है, सभी को पता है, ठीक है। हेड मतलब ये, हैंड मतलब ये और हार्ट मतलब ये, ठीक है, मतलब एच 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 के नाम से ये चलता है। हाँ, हैंड, हार्ट, अच्छा हेड लिखना चाह रहे थे आप, ठीक है जी। हाँ, कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर, है ना नीतीश कुमार जी, ये इफेक्टिव नहीं अफेक्टिव, अफेक्शन जो होता है ना, अफेक्शन होना मतलब लगाव होना किसी चीज के साथ, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे, ठीक है, मतलब भावों से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए अब भाई इसको जैसा कि अभी आपने बताया भाई कॉग्निटिव डोमेन, अफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन, ठीक है। शुरुआत में जब ये डोमेन आया था इसको क्या कहा गया था, सेंसरी डोमेन कहा। शुरुआत में इसको सेंसरी, ठीक है जी, या संवेदी पक्ष कहा गया। बाद में इसको चेंज करके क्या किया गया, कोनेटिव डोमेन कहा गया, कोनेटिव डोमेन कहा गया। लेकिन अब क्या कहते हैं इसको, अब कहते हैं भैया साइकोमोटर डोमेन, ठीक है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं आपको कि आपके एग्जाम में सेंसरी डोमेन आए, कोनेटिव डोमेन आए या साइकोमोटर डोमेन आए। कोनेटिव की स्पेलिंग बड़ी बड़ी लिख रहा हूं क्योंकि भाई आपको कंफ्यूजन ना हो कोनेटिव और कोग्निटिव में, ठीक है जी।
इनमें से कोई भी आए आपको यही समझना है क्या कि भाई साइकोमोटर डोमेन की बात कर रहे हैं, करने के पक्ष से बात कर रहे हैं, डूइंग पार्ट, पार्ट की बात कर रहे हैं, आपको इतना समझना है। ठीक है, आगे चलते हैं भाई। अब यहां पर क्या है भाई, कॉग्निटिव का मतलब क्या है भाई, प्रोसेसिंग इन ब्रेन। ठीक है ना। अब इसके अंतर्गत क्या आ जाएगा भाई, जो भी हमारे दिमाग में प्रोसेसिंग चलती है, मेमोरी है हमारी, थिंकिंग है हमारी, वो सारे क्या है, कॉग्निटिव डोमेन का पार्ट है। ठीक है, और इसके क्या है, सिक्स सब डोमेन्स है। ठीक है, आप सभी को पता है सिक्स कौन से कौन से हैं। ठीक है, अफेक्टिव डोमेन की बात करते हैं। अफेक्टिव डोमेन में क्या आ जाएंगे भैया, हमारा मतलब हार्ट, मतलब जहां पर हमारी फीलिंग्स मानी जाती हैं, होती हैं या नहीं होती हैं, क्या कह सकते हैं। ठीक है, लेकिन हम माना जाता है। ठीक है, तो भाई मतलब इमोशंस या फीलिंग्स, ठीक है, फाइव सब डोमेन्स होंगे इसके। एंड अगेन क्या होगा, आ, मैं इसको कर देता हूं भाई थोड़ा साफ, ये लो जी। ठीक है, हाँ, अब क्या है भाई, साइकोमोटर में क्या है, मूवमेंट ऑफ मसल्स। ठीक है जी, जो हमारी मस, मस्कुलर मूवमेंट होती है वो इसके अंतर्गत आ जाती है। ठीक है, ठीक है, जैसे कि भाई चलना फिरना, दौड़ना भागना, जो भी कुछ करना है, अभी मैं लिख रहा हूं वो भी क्या है, मसल्स की मूवमेंट है। ठीक है, मोटर स्किल्स आ जाती हैं, बॉडी मूवमेंट्स आ जाते हैं। एंड अगेन इसके भी कितने हैं, छह सब डोमेन्स हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे भाई छह पांच छह। ठीक है, कई बुक्स में इसको सात भी दिया गया है, लेकिन आप फिलहाल छह ही मानकर चलो कि भाई इसके छह सब डोमेन है, इसके पांच है, इसके भी छह। ठीक है, यहां तक बात। चलिए अब आगे चलते हैं, एक एक को समझ लेते हैं धीरे धीरे। हाँ, एक चीज और भाई यहां पर जो है ऐड करना चाहूंगा कि भाई best learning takes place when these three H are integrated. Best learning कब होती है, जब ये तीनों एच इंटीग्रेटेड हो जाते हैं, एकीकृत हो जाते हैं, एक हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं कि भाई आप बच्चे को साइंस सिखाना चाहते हैं, आपको बच्चे को विज्ञान पढ़ाना है, तो पहली बात तो भाई उसका कॉग्निटिव डोमेन मतलब उसको उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए, तब वो सीख पाएगा। ठीक है, उसके बाद में केवल नॉलेज भर से काम नहीं चलता है, उसके बाद में उसका जो है अफेक्शन होना चाहिए, उसका साइंस को लेकर एक लगाव होना चाहिए, एक प्रेम होना चाहिए साइंस के प्रति, विज्ञान के प्रति। ठीक है, तो भाई यहां पर मैं लिख रहा हूं भाई अफेक्शन होना चाहिए, मतलब एक पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए किसके लेके, साइंस को लेके। ठीक है, एंड आफ्टर that psychomotor में अगर कहें तो भाई वो उस चीज को प्रैक्टिकली करके भी दिखा सके, ये नहीं कि भाई सिर्फ बुक्स में उसको पढ़ा है, मतलब रियल में वो एक्सपेरिमेंट कर ही नहीं सकता है, ये भी ना हो। और ये कहना है किसका, बेंजामिन ब्लूम का, कि भाई जब ये तीनों ही कंप्लीट होते हैं। ये तीनों मिलकर ही एक कंप्लीट लर्निंग बनाते हैं। बेस्ट लर्निंग तब होती है जब इन तीनों पर ही काम किया जाए, मतलब हम उनको ज्ञान भी दें, उसके प्रति उसके जो लगाव है वो भी पैदा करें और प्लस में उस चीजों को वो कर भी सके अपने आप से। ठीक है, यहां तक बात आ रही समझ में? और अगर आ रही तो भाई एक बार थम्स अप करेंगे, फटाफट से चलते हैं फिर आगे थोड़ा सा और। ठीक है, क्लियर यहां तक? अब चलते हैं भाई जल्दी जल्दी से। ठीक है, अब बात करते हैं भाई सबसे पहले कॉग्निटिव डोमेन की, जो कि हमारा सबसे पहला डोमेन आपको पता है भाई सिक्स सब डोमेन है। तो सिक्स सब डोमेन में सबसे पहले आएगा भाई नॉलेज। ठीक है, I am talking about 1956 model, मतलब मैं ब्लूम्स के मॉडल की बात कर रहा हूं। सबसे पहले नॉलेज, उसके बाद comprehension, after that we have application, then we have analysis, then synthesis and last but not evaluation. ठीक है, ये जो है छह सब डोमेन होते हैं, अभी आगे भी आने वाले हैं, इनके बारे में समझेंगे थोड़ा थोड़ा। ठीक है जी, सबसे पहला पार्ट, एक चीज को यहां पर समझ लेते हैं। सबसे पहले नॉलेज, मतलब सबसे पहले हम ज्ञान देते हैं बच्चे को, उसके बाद में बच्चा कंप्रीहेंशन मतलब बोध करता है, उसको समझता है, उसके बाद में वो अपने ज्ञान को अप्लाई करता है, प्रयोग करता है। ठीक है, उसके बाद में वो क्या है, प्रयोग करने के बाद में उसको एनालाइज करना शुरू करता है, यार ये ऐसा है तो क्यों है, ठीक है, वो चीज। फिर उसके बाद में वो अपने आप से चीजों को सिंथेसिस भी कर सकता है, सिंथेसाइज कर सकता है। फोटोसिंथेसिस सुना है ना, फोटोसिंथेसिस मतलब कुछ बनाना, कुछ निर्माण करना। ठीक है, फिर वो सिंथेसाइज करता है और लास्ट में अकॉर्डिंग टू ब्लूम क्या करता है, इवेल्युएट करता है। ठीक है, चीज को थोड़ा सा समझ लेते हैं। ठीक है, अब यहां पर क्या है, ये जो नीचे वाले तीन है, मतलब नॉलेज, कॉम्प्रिहेंशन एंड एप्लीकेशन, इनको क्या कहा जाता है भैया, इनको कहा जाता है LOTS, L O T S. Rakesh Kumar ji hello, बिल्कुल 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 सही लिखा है भाई पूजा आर्य। ठीक है, चलिए, इनको क्या कहा जाता है, लोट्स। लोट्स का मतलब क्या है, lower order, lower order thinking skills, मतलब LOTS, lower order thinking skills मतलब लोट्स। और जो ऊपर वाले तीन बच गए उनको क्या कहा जाता है भैया, होट्स। होट्स का मतलब क्या, सिंपल सी बात है, पेन बदल देता हूं, पूरा नहीं लिखना पड़ेगा। इनको क्या कहा जाएगा भैया, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। ठीक है जी, लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स या हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। ठीक है, और ये जो थिंकिंग स्किल्स है ये क्या है, कॉम्प्लेक्सिटी के अनुसार बढ़ती जाती है। मतलब सबसे आसान है नॉलेज लेना, उसके बाद मुश्किल है बोध करना, उस चीज को समझना। ठीक है, यहां पर आप नॉलेज को ज्ञान ना समझे, यहां पर नॉलेज का मतलब एक तरीके से रटने से है, ठीक है। उसके बाद है उसको अप्लाई करना मुश्किल है, उसके बाद भाई उसको एनालाइज करना, उसके बाद सिंथेसाइज करना, और लास्ट में सबसे मुश्किल जो स्टेप माना है किसने, ब्लूम ने, वो कहा भाई इवेल्युएशन करना हाईएस्ट लेवल है अकॉर्डिंग टू ब्लूम। आप इस बात को याद रखेंगे जब भी आपके सामने प्रश्न आए कि भाई ब्लूम के अनुसार कौन सा है, then your answer always will be evaluation, ठीक है। चलिए, ठीक है, तो भाई ये क्या है, जैसा कि मैंने यहां पर लिखा है कि भाई कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से ऐसे बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है, नीचे से ऊपर की ओर कॉम्प्लेक्स होते चले जाते हैं, जटिल होते चले जाते हैं, ठीक है। यहां तक बात आ रही समझ में? चलिए अब चलते हैं आगे। अरे बड़ा तेज भागा ये तो, ठीक है, एक सेकंड रुको भैया, इतना तो मैंने खींचा भी नहीं था। हाँ ठीक है, चलो अब बात करते हैं भाई इमोशंस की या अफेक्टिव डोमेन की, जो कि हमारा सेकंड डोमेन है, ठीक है। मैं ज्यादा इसमें गहराई में नहीं जा रहा हूं, क्यों? क्योंकि भाई हमें क्वेश्चंस ज्यादा करने हैं। ये क्या है भाई, ये दिया किसने है, Bloom and Krathwohl. Bloom and Krathwohl ने दिया, कब दिया, 1965। याद रखना बड़ा आसान है, वो कब था भाई, 56 में था, ठीक है। पेन का कलर थोड़ा कर लेता हूं मैं चेंज, ठीक है। वो कब था भाई, 56 में था, और 56 को अगर हम कर दें उल्टा तो भाई 65 हो जाता है, ठीक है। तो भाई ब्लूम और क्रैथोल ने मिलकर कहा कि अरे भाई नहीं, ठीक है, मतलब 9 साल के बाद उनको लगा कि भाई यहां पर भी काम करना जरूरी है, अगर बच्चे का किसी सब्जेक्ट में लगाव होगा तो वो ज्यादा अच्छे से चीजों को समझ सकता है, ठीक है। अब इसके कितने सब डोमेन्स है बताना भाई जरा जल्दी से कि जो हमारा अफेक्टिव डोमेन है उसके कितने सब डोमेन्स है, फटाफट से देखते हैं भाई कौन बता पाता है, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था। तो इसमें भाई जो सबसे पहला होगा रिसीविंग, ठीक है, बिल्कुल भाई सुमन सिरोही ने कहा 5 और नीतीश कुमार जी 5, वेरी गुड भाई पूजा आर्य 5, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अनी एंड शारदा सोलंकी जी ने बिल्कुल कहा 5, ठीक है, 5 डोमेन है। तो सबसे पहला डोमेन क्या कहता है भाई, सब डोमेन क्या कहता है, रिसीविंग, ठीक है। एक बार इनको सभी को देख लेते हैं, फिर फटाफट से समझते हैं कि होता क्या है। उसके बाद रिस्पॉन्डिंग, अनुक्रिया करना, उसके बाद वैल्यूइंग, मूल्य करना उस चीज का, उसके बाद ऑर्गेनाइजिंग, संगठन करना, and last but not the least characterising, चरित्रीकरण हो जाना, ठीक है। अब देख लेते हैं क्या है भाई। पहली चीज है रिसीविंग। अब मैं बात करता हूं, थोड़ा सा एक एग्जांपल दे देता हूं। सपोज आप बच्चे को सिखा रहे हैं भैया मैथमेटिक्स, आपको बच्चे को मैथमेटिक्स सिखाना है, 100% एग्रीड कि आपको उसके क्या है कॉग्निटिव डोमेन पर काम करना होगा, उसको गिनतियां सिखानी होंगी, प्लस माइनस सिखाने होंगे, है ना, गुणा भाग सिखाने होंगे, ठीक है, एग्रीड। लेकिन जब तक उसका उसके प्रति लगाव नहीं है वो असल में उस चीज को नहीं सीख पाएगा। जब तक उसके मन में डर है ना मैथमेटिक्स को लेके, आप में से भी हो सकता है किसी को मैथमेटिक्स को लेके डर हो, ठीक है, तो मतलब क्या है कि आपके कॉग्निटिव डोमेन पे तो काम किया गया है, अफेक्टिव डोमेन पर ढंग से काम नहीं हुआ है, जिसके कारण से आपका मैथ्स के प्रति लगाव नहीं बन पाया है। अब वो जो है आ, काम जो है करना है वो कैसे होगा, उसके स्टेप्स क्या हैं। सबसे पहले हम रिसीव करते हैं। रिसीव का मतलब क्या कि भाई आपने मान मान के सुनिए, मतलब चलते हैं कि भाई आपने सुना कि गिनतियां कुछ होती हैं, नंबर्स कुछ होते हैं, आपने उसको क्या किया, रिसीव किया कि हाँ भाई कुछ ये चीजें होती हैं, ठीक है। आपने फील किया, यहां पर सिर्फ फीलिंग से लेंगे, ज्ञान से हम नहीं लेके चलेंगे, ठीक है। आपने फील किया कि भाई गिनतियां कुछ होती हैं, ठीक है। उसके बाद ठीक है, अब भाई आपका तो पता नहीं, बाकी मुझे याद है कि भाई जिस स्कूल में मैं पढ़ा हूं, ठीक है, वहां पर क्या है, गिनतियां सिखाने का एक अलग ही तरीका था। आज शायद वो मतलब मुझे नहीं लगता है किसी स्कूल में होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो भाई ऐसे बोलते थे, खड़ा हो गया, बोलता था ए कौ ए का, है ना, फिर पीछे पूरी क्लास बोलती थी, मतलब बच्चा बोल रहे है ना, दो कौ दो हुआ, ऐसे कुछ करके चलते थे, है ना, तीन कौ तीन, कुछ ऐसे इस तरीके से, ठीक है। तो मतलब फिर पूरी जो क्लास है उसको रिपीट करती थी, ठीक है। तो मतलब फिर आप क्या करते हैं भाई, रिस्पॉन्ड करते हैं उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर धीरे धीरे क्या होगा, आप इस बात को समझिए, धीरे धीरे आप उसकी वैल्यू करना सीखेंगे। वैल्यू कब करेंगे, अरे ये तो काम की चीज है। जब मुझे मतलब क्या होता है कि भाई किसी से कुछ पैसों का मतलब आदान प्रदान करना होता है तो ये तो काम आता है। जो मैंने माइनस सीखा है या प्लस सीखा है, रिसीविंग का मतलब आपने भाई बच्चे को सिखाया, मान के चलते हैं प्लस या माइनस करना सिखाया, ठीक है, रिसीव किया उसने, उसने भी भाई वो करना सीखा, ठीक है, कॉपी पर उसने करना सीखा। उसके बाद में वो उसकी वैल्यू करने लगता है, यार ये तो काम की चीज है, है ना, ये तो मेरी डेली लाइफ में जो है, ठीक है, काम आती है, ठीक है। तो वो उसकी फिर क्या करेगा, वैल्यू करना सीखेगा। वैल्यू करने के बाद में क्या करता है भाई, ऑर्गेनाइज करता है। ऑर्गेनाइज करने का मतलब यह है कि कौन सी जो चीज है उसका प्रयोग क्या है डेली लाइफ में है, और कौन सी ऐसी चीज है जो केवल किताबों तक सीमित है, और कौन सी ऐसी चीज है जिससे मेरा जो माइंड है, जिससे मेरी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो एबिलिटी है वो ज्यादा बढ़ती है, ठीक है। तो मतलब उसके बाद में हम चीजों को ऑर्गेनाइज करते हैं कि भाई किसको हमें कितना महत्व देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूंगा कि आपके जो सिलेबस में दिया हुआ है साफ साफ भाई लर्निंग सॉरी इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। तो अब उसको ऑर्गेनाइज करना है कि भाई ये जो टॉपिक है ये हमें करना ही करना है, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनाइजिंग। हम ऑर्गेनाइज करते हैं कि भाई किसको हमें कितनी वैल्यू देनी है। वैल्यू को बाद में हम क्या करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है। हम सभी चीजों को समान वैल्यू तो नहीं देते ना, ठीक है। तो भाई फिर क्या होगा, ऑर्गेनाइज करना, और धीरे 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 क्या हो जाता है, वो हमारे करेक्टर में आ जाता है। पैसेज ऑफ टाइम के बाद में क्या हो जाता है, हमारे करेक्टर में, हमारे चरित्र का अंग बन जाता है, और उसी को क्या कहा जाता है, मैथमेटाइजेशन। अब आप किसी भी समस्या को इस तरीके से, मतलब गणितीकरण के तरीके से सोचना, समझना, सोल्व करना शुरू कर देते हैं, उसको हम कहेंगे मैथमेटाइजेशन, है ना, या बालक का गणितीकरण सुना होगा आपने कई बार, ठीक है। तो वो जो लास्ट स्टेज है वो क्या है, कैरेक्टराइजिंग। और ये जो स्टेज है यहां पर ये क्या हम कहेंगे, ये एब्स्ट्रैक्ट स्टेज है। यहां पर हमें कंक्रीट की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, यहां पर हमें कंक्रीट की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मैं कहूं कि भाई पांच आदमी और तीन महिलाएं मिलकर किसी काम को इतने दिन में करते हैं, ठीक है, तो वो उसके लिए मतलब वो हम कंक्रीट चीजें होनी आवश्यक नहीं है उसके लिए, हम माइंड में ही अगर किसी चीज को कर सकते हैं तो वो एब्स्ट्रैक्ट कहलाता है। तो यहां पर मैं कहूंगा कि भाई कैरेक्टराइजिंग का मतलब क्या है, फाइनली हम उस चीज को रच बस जाती है, वो हमारे अंदर मैथमेटिक्स हमारा ही लाइफ का एक पार्ट बन जाता है। And this one is the final stage, ठीक है, अपर मोस्ट स्टेज यहां पर है ये, ठीक है जी। निक्की मिश्रा जी कह रहे हैं राधे राधे, ठीक है जी, हाँ बिल्कुल लास्ट में करेक्टर में आ जाती है, बिल्कुल सही बात है। रवि सोलंकी जी गुड आफ्टरनून, ठीक है। चलिए यहां तक बात आपको आ रही समझ में, ठीक है। देखिए मैं ज्यादा इसकी डिटेल में नहीं जा रहा हूं, जस्ट आपको बता रहा हूं कि आपको याद रहे। पहले रिसीव करेंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे, उसके बाद में वैल्यू करेंगे, वैल्यू के अकॉर्डिंग हम ऑर्गेनाइज करेंगे और लास्ट में हमारा वो करेक्टर बन जाएगा। याद करना बहुत ज्यादा आसान है, कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट is, next हमारा बनता है कौन सा भाई, साइकोमोटर, कॉग्निटिव या सेंसरी डोमेन, ठीक है, जो कि क्या है, एक्शन बेस्ड है, जो हम कार्य करते हैं उसके ऊपर बेस्ड है, ठीक है जी। अब ये दिया किसने भैया, सिम्पसन एंड अनीता हेरो, ठीक है जी, गर्व की बात है भैया, अनीता नाम लिखा हुआ है यहां पर, ठीक है। सिम्पसन और अनीता हेरो ने दिया है, कब दिया है, 1972 में दिया है, ठीक है, 1972 में दिया सिम्पसन एंड अनीता हेरो ने। ब्लूम जी का इसमें कोई लेना देना नहीं था, लेकिन आता ये फिर भी ब्लूम के नाम से है, इस चीज को आप याद रखें क्योंकि शुरुआत की थी उन्होंने ही, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या होते हैं भैया, छह स्टेप होते हैं, ठीक है। पहले मैं स्टेप दिखा देता हूं, फिर उसके बारे में हल्का फुल्का बता देंगे तो आपको कोशिश करेंगे कि याद रह जाए, ठीक है। ये है भैया छह स्टेप्स, ठीक है। अब ये जो, जो छह जो हमारे सब डोमेन्स है, ठीक है, उनकी एक बार बात कर रहे हैं तो भाई सबसे पहले क्या होता है, देखिए यहां पर क्या है भाई, बॉडी मूवमेंट्स की बात चल रही है, और बॉडी मूवमेंट्स जो होता है सबसे जो बेसिक चीज होती है वो होता है रिफ्लेक्स मूवमेंट्स, ठीक है जी, रिफ्लेक्स मूवमेंट्स या सहज क्रियात्मक अंग संचालन। और ये जो सहज क्रियात्मक अंग संचालन है ये इतना सहज होता है कि इसके लिए हमारे ब्रेन की ये जो है ना, इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये केवल और केवल जो हमारी जो कोड होती है ना, जो यहां से जो जाती है, ठीक है, उसी से काम चल जाता है। तभी तो ये होता है ना कि भाई जब हम किसी को बोलते हैं जंगल में जाओगे, शेर पकड़ के लाओगे, डरोगे तो नहीं, है ना, और फिर जब हम ऐसे करते हैं तो आंखें बंद होती हैं, तो वो क्या है, रिफ्लेक्स मूवमेंट है एक तरीके का, आप उसको चाहकर भी रोक ही नहीं सकते, ठीक है। तो भाई सबसे जो बेसिक चीज है अगर हम बात करें मूवमेंट की, बॉडी मूवमेंट्स की, तो वो क्या है भाई, सहज क्रियात्मक अंग संचालन, ठीक है, वेरी फर्स्ट। उसके बाद में हम क्या सीखते हैं, उसके बाद में हम सीखते हैं basic fundamental movements. Basic fundamental movements मतलब हाथ पैर चलाना टाइप में, जो कि हमारे ब्रेन से कनेक्टेड होती है डायरेक्ट, हम चाहें तो चलाएं चाहें तो ना चलाएं, जो कि रिफ्लेक्स मूवमेंट्स हमारे ब्रेन से कनेक्शन है ही नहीं, आप जितना मर्जी कोशिश कर लो आप नहीं रोक पाएंगे उसको, ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। यहां पर क्या है भाई, बेसिक फंडामेंटल मूवमेंट्स का मतलब है अपना जो बच्चा, आपने देखा होगा छोटा बच्चा जो हाथ पैर चलाता है, वो बेसिक फंडामेंटल मूवमेंट्स। उसके बाद में फिजिकल एबिलिटीज आ जाती हैं। फिजिकल एबिलिटीज मतलब कि भाई चलना हो गया, है ना, हाथ से खाना खाना हो गया, ठीक है, हाथ से कुछ कार्य करना हो गया, छोटा मोटा कार्य करना, फिजिकल एबिलिटीज, शारीरिक योग्यताएं आ जाती हैं। उसके बाद में आ जाता है भैया परसेप्चुअल एबिलिटीज, ठीक है जी, प्रत्यक्षीकरण योग्यताएं। परसेप्चुअल एबिलिटीज का मतलब क्या है, जब हमारा हैंड आई कोऑर्डिनेशन जो बनता है, ठीक है, कि भाई जहां पर आपका हाथ जा रहा है एग्जैक्टली वहीं पर, जहां आपका माइंड कह रहा है एग्जैक्टली वहीं पर आपका हाथ पहुंच रहा है, पैर वहीं पर पहुंच रहा है। परसेप्शन के हिसाब से जब हमारी बॉडी जो है वो हमारे माइंड के फुल्ली कंट्रोल में आ जाती है, तो उसको हम क्या कहेंगे, परसेप्चुअल एबिलिटीज, ठीक है। आपने देखा होगा छोटा बच्चा चल तो सकता है, ठीक है, मतलब फिजिकल एबिलिटीज तो आ गई है, लेकिन परसेप्चुअल एबिलिटीज नहीं आई है, एग्जैक्टली उसको नहीं पता होता कि तेरा पैर कहां पे रखा जाने वाला है। या अगेन मैं कहूंगा कि छोटा बच्चा जब लिखना, लिख नहीं पाता है तो मतलब वो फिजिकल एबिलिटीज तो है, वो चम्मच तो पकड़ सकता है, लेकिन वो लिख नहीं सकता क्योंकि उसके अंदर परसेप्चुअल एबिलिटीज नहीं आई है, मतलब उसका हैंड आई कोऑर्डिनेशन अभी तक ढंग से नहीं बना है। परसेप्शन का आपको ही पता है किससे रिलेशन है भाई, सीधा सीधा हमारे नर्वस सिस्टम से है, ब्रेन से रिलेशन है। उसके बाद में क्या होता है भाई, स्किल्ड मूवमेंट्स। स्किल्ड मूवमेंट्स वो होती हैं, वो चीजें जिनके लिए हमें बहुत अधिक कॉन्शियस माइंड की आवश्यकता ना पड़े, वो चीजें जिनके लिए हमें बहुत अधिक कॉन्शियस माइंड की आवश्यकता ना पड़े, सबकॉन्शियसली ही हम वो चीजें कर लेते हैं, उनको क्या कहा जाता है भैया, स्किल कहा जाता है या कौशल कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं, ठीक है, आप में से कोई बता सकता है भाई कौशल का कोई एग्जाम्पल, स्किल का कोई एग्जाम्पल? शाबाश, जल्दी से बताएंगे। अभी ये लास्ट है भाई, इसके बाद में क्वेश्चन से आने वाले हैं, ठीक है। थ्योरी जो है वो थोड़ी सी बतानी पड़ी क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पर चलते तो भाई थोड़ा सा है ना वो बार बार चीजें वही घुमानी पड़ती, तो मुझे लगा कि पहले शुरुआत में थोड़ी सी थ्योरी बता देंगे, ज्यादा डिटेल में हम नहीं जा रहे, ठीक है, लेकिन आपको एटलीस्ट याद रह जाए कि कैसे कैसे धीरे धीरे होगा। ज्योति पांडे जी गुड आफ्टरनून, आप थोड़े लेट हो गए आप शायद, चलो जल्दी से बता दो कि भाई स्किल, स्किल क्या होता है? Moving car, moving car skill.
कागज से बोट बनाना स्किल, चलिए शाबाश। कम्युनिकेशन स्किल, वेरी गुड भाई, कम्युनिकेशन स्किल होती है, वेरी गुड। राइटिंग भी स्किल होती है, ठीक है। कुछ और स्किल बताइए, होती क्या है स्किल, मतलब या किसी एक आध स्किल का नाम बताइए। कम्युनिकेशन स्किल सही है, ठीक है। देखो भैया, हाँ, बॉल को कैच करना स्किल, रीडिंग स्किल। अब मैं ये कह रहा हूं भैया, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि वो सारी चीजें जिनके लिए भाई बहुत ज्यादा कॉन्शियस माइंड का प्रयोग नहीं करना पड़ता, सबकॉन्शियसली हम वो काम कर जाते हैं, उनको स्किल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा, और ये आती कैसे, ये आती है भाई प्रैक्टिस से, बार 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 प्रैक्टिस करते रहो तो आ जाएंगी। जितनी कम प्रैक्टिस करोगे उतनी कम आएंगी, जितनी ज्यादा करोगे उतनी ज्यादा आएंगी। हाँ, टीचिंग जो है अपने आप में एक स्किल है भैया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूंगा कि भाई टाइपिंग, यदि आप में से किसी ने टाइपिंग सीखी है या टाइपिंग करनी आती है तो आपको पता है कि भाई उसके लिए स्किल होती है। वो स्किल का मतलब क्या है कि शुरुआत में तो हम ऐसे करते हैं ए एस डी एफ, है ना, सेमीकोलन एल के जे, ठीक है, कुछ ऐसे ऐसे करते हैं, ठीक है। लेकिन बाद में क्या होता है, आपने भी देखा होगा कि भाई देख दूसरी तरफ रहे हैं और टाइपिंग कर रहे हैं, ठीक है। मतलब कॉन्शियस माइंड की आवश्यकता इतनी नहीं है जितनी शुरुआत में थी। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिस हो गई है। ये चीजें किसमें आ गई भैया? स्किल में आ गई। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूंगा भाई ड्राइविंग, ठीक है जी, जब हम ड्राइविंग सीखते हैं तब आपने देखा होगा कि भाई कितना ज्यादा कॉन्शियस माइंड लगा, लगा रहता है, फिर भी हम ढंग से नहीं चला पाते, ठीक है। या साइकिलिंग, शुरुआत में साइकिलिंग करते हुए देखा कितना ज्यादा कॉन्शियस एफर्ट करना पड़ता है, लेकिन फिर भी ढंग से नहीं चलती है। लेकिन बाद में क्या होता है, बाद में भाई हम बात कर रहे हैं इधर उधर, ठीक है, हालांकि ये अलाउड नहीं है कि भाई कान पे फोन लगा रखा है और एक हाथ से गाड़ी चला रहे हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है, ध्यान सारा वहां पर है, कॉन्शियस माइंड तो यहां पर है ना, जबकि गाड़ी कौन चला रहा है, सबकॉन्शियस माइंड चला रहा है। तो ये जो चीजें करता है वो हमारा माइंड करता है, कौन सा सबकॉन्शियस माइंड, उनको हम कहते हैं स्किल, ठीक है। थोड़ा सा रिलेट कर लेंगे, मतलब ये सेकंड लास्ट है। और उसके बाद में क्या आ जाता है भैया, नॉन डिस्कर्सिव। नॉन डिस्कर्सिव मतलब जो ऑटोमेटिक होती है, अपने आप हो जाती है चीजें, नॉन डिस्कर्सिव मूवमेंट्स या नेचुरलाइजेशन। मतलब अब उसके लिए आप मतलब स्किल से भी ऊपर, एक होता है साइकिल चलाना, एक होता है हाथ छोड़ के साइकिल चलाना, आप समझ रहे हो, मतलब अपने आप सारी चीजें अपने आप ऑटोमेटिक हो रही है, ठीक है। तो मतलब फाइनली ये होती है सिचुएशन जब हम कहेंगे कि भाई अब ये नॉन डिस्कर्सिव हो गया है, अब ये नेचुरलाइजेशन हो गया है, अपने आप सामान्यीकरण हो गया है, अपने आप चीजें जो है वो हो रही है ऑटोमेटिकली, ठीक है। हाँ, रोटी मेकिंग बहुत बड़ी स्किल है, ठीक है, जो मुझे बिल्कुल भी नहीं आती है, ठीक है। तो भाई ऐसा कुछ है, ठीक है। टीचिंग भी एक स्किल है। मुझे याद है जब मैं पहली बार मुझे कहा कि भाई माइक्रो टीचिंग चल रही थी, तो मुझे जो है मतलब आ, पसीने छूट रहे थे कि भाई सामने जो दोस्त बैठे उनके सामने मैं कैसे पढ़ा सकता हूँ। लेकिन अब लगता है कि कुछ है ही नहीं, क्योंकि एक स्किल है, ये धीरे धीरे प्रैक्टिस करते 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 अपने आप नेचुरल हो गया, ठीक है। तो भाई नेचुरल हो गया तो मतलब नेचुरलाइजेशन में आ गया ये, नॉन डिस्कर्सिव मूवमेंट्स हो गया है, पता ही नहीं चलता कि भाई कब हम कहां पर क्या बोल रहे हैं, कैसे हमारा जो बॉडी मूवमेंट्स है वो कहां पर है, ठीक है। तो भाई ये सारा नेचुरलाइजेशन में आ जाता है, ठीक है। तो भाई आप यहां पर इन चीजों को थोड़ा सा याद रखेंगे। सबसे बेसिक रिफ्लेक्स मूवमेंट्स, ठीक है, जिसमें ब्रेन का भी यूज नहीं, उसके बाद बेसिक फंडामेंटल, उसके बाद फिजिकल एबिलिटीज, फिर उसके बाद में perceptual abilities, then skilled and then non discursive या नेचुरलाइजेशन, ठीक है। इनको रखना है याद, ठीक है। ये क्या है, स्टार्टिंग टू होट्स एंड बाकी चार होट्स, अच्छा लोट्स नहीं, ऐसा इसमें होट्स और लोट्स नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि थिंकिंग स्किल्स नहीं है, ठीक है, क्योंकि थिंकिंग स्किल्स नहीं है। इस चीज को समझ के चलेंगे। थिंकिंग क्या है? कॉग्निटिव का काम है, और यहां पर कॉग्निशन का लेना देना ही नहीं, यहां पर तो भाई हाथ पैरों का लेना देना है, ठीक है। अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि भाई जो स्टार्टिंग के दो हैं उनके लिए छोटा दिमाग लगता है, बाद के लिए बड़ा दिमाग लगता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। मैं ये कहूंगा कि भाई यहां पर जो है, यहां पर तो हम दिमाग का प्रयोग ही करना छोड़ देते हैं, ठीक है, मतलब कॉन्शियस माइंड का, जिसको हम दिमाग कहते हैं दस परसेंट वाला, उसका हम प्रयोग जो है यहां पर बहुत कम करते हैं, ठीक है। हाँ चलिए अब भाई आ जाते हैं फटाफट से प्रश्नों पर। अब आ जाइए जल्दी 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 से आंसर क्या होगा यहां पर आपका आंसर सबसे पहले बताएंगे भाई। Which of the following can not be a part of the test to measure intellectual ability of a learner, कौन सा पार्ट नहीं हो सकता है। धीरे धीरे क्वेश्चन आएंगे ब्लूम के ऊपर, जल्दी से देंगे आंसर। अब शाबाश, अब मुझे भी थोड़ा सा जोश आ गया है कि भाई मुझे भी वो है ना थोड़ा सा ये लग रहा था कि आपको कुछ ज्यादा बोझ तो नहीं हो रहा है। अब इसमें जो है थोड़ा सा कुछ सीखने को मिलेगा, बताने को मिलेगा। फटाफट से बताइए भाई। प्रीति कौशिक कह रहे हैं डी। आ, चलिए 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 कोई बात नहीं, अच्छा ऐसे ही याद किया इसलिए बोल दिया, चलो भाई वेरी गुड, ठीक है जी। D D D D D D D, बिल्कुल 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 देख लेते हैं भाई। हाँ, which of the following can not be a part of the test measure intellectual ability of a learner, कि भाई कौन सा पार्ट नहीं हो सकता, ठीक है, इंटेलेक्चुअल एबिलिटी को टेस्ट करने का। To meet the demand of a situation, to learn and use past learning, to solve the problem which a learner confronts, to make sound ethical judgments and moral decisions. बिल्कुल सही बात है भाई, ऑप्शन नंबर डी ही है एकदम सही यहां पर आंसर। क्यों? क्योंकि भाई यहां पर आ गया है इथिकल मोरल डिसीजंस, और इथिकल एंड मोरल डिसीजंस जो है वो क्या है, अफेक्टिव डोमेन का पार्ट आ जाता है, ठीक है। और इंटेलेक्चुअल एबिलिटी की अगर हम बात करें, बाकी तीनों को एक बार देख लेते हैं। To meet the demands of a situation, भाई कोई सिचुएशन है उसकी जो डिमांड्स है उसके अकॉर्डिंग आप काम करते तो भाई आपका इंटेलिजेंस है, मतलब आप एडजस्ट कैसे होते हैं, तो सीधी सी बात है भाई आपकी इंटेलिजेंस पर निर्भर करता है। To learn and use past learning, जो आपको पता है, जो आपका पूर्व ज्ञान है उसको यदि आपको प्रयोग करना है, किस तरीके से कौन कितना कर पाता है, वो भी क्या है आपकी इंटेलिजेंस के ऊपर निर्भर करता है। टू सोल्व द प्रॉब्लम्स, भाई सीधी सी बात है, प्रॉब्लम सॉल्विंग तो सीधा सीधा हमारा किससे रिलेटेड है, इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या है, to make sound ethical and moral decisions. Ethical and moral decisions जो है वो हमारे भावों से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। वो इंटेलेक्चुअल, मैं ये कहूंगा कॉम्बिनेशन तीनों का सेम है, एक है। बिना दिमाग के तो भाई आपको पता है ना कि जब कनेक्शन हट जाता है तो आदमी कोमा में चला जाता है, और कोमा में बेशक से हाथ पैर सब कुछ ठीक हो, लेकिन आप उनको उंगली तक नहीं हिला सकते। आप समझ रहे हो, ठीक है, होगा, लेकिन ज्यादा किसके ऊपर जाएगा, ये अफेक्टिव डोमेन के ऊपर जाएगा, इंटेलेक्चुअल के ऊपर कम जाएगा। That's why यही है हमारा आंसर, ऑप्शन नंबर डी सही, ठीक है। चलो भाई जल्दी से चलते हैं फटाफट से। शिक्षा के उद्देश्य सहायक नहीं है किसमें, बाल विकास को समझने में, अनुदेशन सामग्री के चयन में, अधिगम अनुभव निर्धारण करने में, मूल्यांकन उपकरण बनाने में। देखते हैं क्या होगा आंसर। इसका जो सही आंसर देगा मैं उसका नाम यहां पे लिखने वाला हूं, देखते हैं कौन देगा सही आंसर इसका। शाबाश, very good very good very good. Baijnath Chauhan कह रहे हैं डी, शाबाश, वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश। Deepa Kumari D, very good. Preeti Kaushik D, Renu Yadav D, Suman Sirohi D, Ritu Sharma D, very good very good. सबका answer D D D D D. Sharda Solanki D, very good भाई, शाबाश। देखते हैं देखते हैं देखते हैं देखते हैं, very good very good. Preeti Singh D, Sahil Rathi A कह रहे हैं, एंड भाई Minal Garg C, and Yashwant Singh D, half gamers मतलब महविश कह रहे हैं सी, पारुल मलिक ने कहा B, Mona D, Jyoti Pandey D, ठीक है जी। और यहां पर जो आंसर है सही वो है भैया किनका, इन महाशय का आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है जी। साहिल राठी जी ने जो कहा है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। क्यों सही है थोड़ा सा समझ लेते हैं। पहली बात तो आप आंसर देख लो, बाल विकास को समझने में शिक्षा के उद्देश्य सहायक नहीं है, शिक्षा के उद्देश्य बाल विकास को समझने में सहायक नहीं है, ठीक है। अब आ जाते हैं कि शिक्षा के उद्देश्य है क्या, ठीक है, और वो किस किस चीज में सहायक होंगे और किस में नहीं होंगे तो क्यों नहीं होंगे, ठीक है भाई। शिक्षा का उद्देश्य क्या है कि भाई हमें बच्चे को मतलब किस तरीके से शिक्षा देनी है, भाई कौन से कौन से उद्देश्य हैं जो हमारे अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। भाई मैथमेटिक्स पढ़ाना है तो क्यों पढ़ाना है, कितना पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, वो सारी चीजें आएंगी ना। तो अब यहां पर देख लेंगे कि भाई कैसे पढ़ाना है। अगर आपको मैथमेटिक्स पढ़ाना है तो आप ऑब्जेक्टिव्स के में ही देखेंगे ना कि भाई कैसे पढ़ाना है, तो क्या उसमें अनुदेशन सामग्री होगी या नहीं होगी। इंस्ट्रक्शनल मटेरियल आप देखेंगे कि भाई टेक्स्ट बुक भी चाहिए, एक मैथमेटिक्स के लिए लैब भी चाहिए, है ना, कुछ कंक्रीट चीजें भी चाहिए छोटे बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो भाई इंस्ट्रक्शनल मटेरियल तो ऑब्जेक्टिव्स में होंगे। उसके बाद डिजाइनिंग लर्निंग एक्सपीरियंसेस, अब बच्चों के जो एक्सपीरियंसेस कैसे होंगे वो हम डिजाइन करेंगे कि भाई अगर हम चीजों को इस तरीके से बताएंगे तो बच्चा इस तरीके से सीखेगा, अगर हम इस तरीके से लेके चलेंगे तो बच्चा कुछ ऐसे सीखेगा, ठीक है। तो भाई हम लर्निंग एक्सपीरियंसेस को डिजाइन करेंगे किसमें, ऑब्जेक्टिव्स में, ठीक है।
प्रिपेयरिंग इवेल्युएशन टूल्स। अब भाई हमने जितना सिखाया है वो बच्चे की समझ में आया भी है या नहीं आया है, क्या वो हम ऑब्जेक्टिव्स में लेके नहीं चलेंगे? प्लीज जिन्होंने भी डी कहा है एक बार दोबारा समझेंगे कि भाई जब हमने एक ऑब्जेक्टिव सेट किया, ठीक है, आपने कहा कि भाई मुझे ये कार्य करना है, सपोज आपको घर बनाना है, ठीक है, आपको एक चार मंजिला घर बनाना है, तो आप इवेल्युएट तो करोगे ना कि भाई वो चार मंजिल बने भी है या नहीं बने हैं, तभी तो वो ऑब्जेक्टिव पूरे होंगे, ठीक है। तो इवेल्युएशन तो भैया ऑब्जेक्टिव्स का एक अभिन्न अंग है, आप इस बात को समझेंगे, ठीक है। लेकिन अंडरस्टैंडिंग चाइल्ड डेवलपमेंट क्या ये मतलब एजुकेशन, मतलब ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन है? नहीं, ये साइकोलॉजी का पार्ट है कि भाई जो बच्चे की डेवलपमेंट है, ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन नहीं। ऑब्जेक्टिव एजुकेशन का मतलब क्या है कि भाई जो बच्चा आपके पास आ चुका है अब उसको आपको शिक्षा देनी है। तो यहां पर जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए रहेगा। बाकी तीन को आप देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ए ठीक है, बाकी तीनों जो है बिल्कुल पार्ट बनेंगे किसके, शिक्षा के उद्देश्य के। बाल विकास को समझने में उद्देश्य नहीं है, शिक्षा का उद्देश्य बाल विकास को समझना नहीं है, शिक्षा का उद्देश्य बच्चे को शिक्षित करना है, ठीक है। चलिए बात समझ में आ रही है, चलो फटाफट से चलते हैं आगे, ठीक है। चाइल्ड डेवलपमेंट हेल्प करता है, समझ लेते हैं, चाइल्ड डेवलपमेंट को समझना हेल्प करता है बच्चे को शिक्षा देने में, लेकिन शिक्षा का उद्देश्य ये नहीं है कि हमें बच्चे को चाइल्ड डेवलपमेंट समझना है, नहीं। चाइल्ड डेवलपमेंट हेल्प करेगा ताकि हम बच्चे को पहले समझें और उसी के अकॉर्डिंग हम उसको सिखा पाएं, एग्रीड। लेकिन भाई हम शिक्षा क्यों दे रहे हैं? बच्चे को समझने के लिए नहीं, बच्चे की प्रगति के लिए दे रहे हैं, और प्रगति के लिए हमें इन सब चीजों की आवश्यकता है, इसकी नहीं। ये तो उससे पहले का स्टेप है, वो पहले आ जाता है, ठीक है। चलिए बात समझ में आ रही है भाई? आ रही है तो एक बार थम्स अप करेंगे, और फिर भी नहीं आ रही तो बता देना, ठीक है। मुझे बता दें ट्रिकी क्वेश्चन है, उलझने वाले हैं मैक्सिमम, दैट्स वाई मैंने यहां पर नाम लिखा साहिल, ठीक है। चलिए फटाफट से देखते हुए अगला क्वेश्चन क्या है। माध्यमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान के अध्यापक का विशिष्ट उद्देश्य है, क्या है भैया? शाबाश, जल्दी से बता दो। वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। आंसर क्या रहने वाला है? The specific objective of teaching social science at secondary level are क्या होंगे? अब जो इसका आंसर देगा सही, मैं उसका नाम फिर से लिखने वाला हूं भाई। Option number D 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 आता जा रहा है भाई। बैजनाथ चौहान, रितु शर्मा, गुरलीन भी ओल कह रहे हैं, निशिया चौधरी भी डी कह रहे हैं, and Priyanka Rai D, Ani D, Deepa Kumari D, Neelam Sehrawat D. Very good, शाबाश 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 शाबाश। सारे उद्देश्य हैं, ठीक है, बिल्कुल सही बात है भाई। पारुल मलिक भी डी कह रहे हैं, बिल्कुल सारे उद्देश्य हैं। अंजू नायक भी डी कह रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। प्रिया भी डी कह रहे हैं, मोना डी, प्रीति कौशिक ओल, मतलब उपयुक्त सभी, रेणु यादव डी। लेकिन यहां पर आप जो एक गलती कर रहे हैं, प्लीज प्लीज एक चीज को समझेंगे, यहां पर आप जो गलती कर रहे हैं वो एक शब्द को आप छोड़ रहे हैं, और वो शब्द क्या है? Specific objective.
वो शब्द है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव। स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है? विशिष्ट। जनरल होता है वृहत, टोटल ऑल ओवर जो कहेंगे। तो अगर मैं कहूं, ठीक है, ध्यान दिया आपने, विशिष्ट उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य की बात चल रही है यहां पे, सामान्य उद्देश्य की बात नहीं चल रही है। आपने जब भी लेसन प्लान बनाया होगा आपने लिखा होगा भाई ये हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स हैं, है ना। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं? तात्कालिक होते हैं, और जो जनरल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो फ्यूचर के लिए होते हैं। अब मैं कहूंगा ये वाला जो है ना, बी वाला, टू डेवलप गुड सिटीजनशिप, ये तात्कालिक उद्देश्य नहीं है, ये तो हमारा जनरल ऑब्जेक्टिव है, ये जनरल है ना। सोच के देखो, सही तो है, लेकिन प्रश्न में क्या पूछा है ये भी तो देखो। To develop the feeling of patriotism, बिल्कुल सही बात है, होनी चाहिए, सामाजिक विज्ञान से आती भी है, लेकिन अगेन ये जनरल ऑब्जेक्टिव है भैया। अगर हम बात करें कि स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव क्या है, स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव क्या है, to inculcate knowledge about components of history, geography, civics, economics, ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स है। बात समझ में आ रही है आपको? देखिए अब मैं अगेन मैं कह रहा हूं कि आप किस तरीके से गलती कर जाते हैं एग्जामिनेशन में, उस बात को आपको समझना है, ठीक है। प्रश्न में साफ साफ दे रखा है विशिष्ट उद्देश्य है, ना कि उद्देश्य। अगर खाली उद्देश्य भी कहते तब भी आपके उपयुक्त सभी आ जाते। अगर कहते भाई जनरल उद्देश्य है तो आपको बी और सी दोनों को करना पड़ता, ठीक है। लेकिन अगर स्पेसिफिक कहा है तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही यहां पर, ठीक है। बात समझ में आ रही है? आ रही है तो एक बार भाई थम्स अप करना। फटाफट से चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। और ऐसे ही प्रश्न जो है वो है जो आपको एग्जाम में उलझाते हैं, ठीक है, तैयार रहना इनके लिए। फटाफट से देख लेते हैं भाई, भावात्मक क्षेत्र के उद्देश्यों का सही क्रम सबसे कम से सर्वाधिक जटिलता के अनुसार है। जल्दी से बता दो, इजी क्वेश्चन है भाई, फटाफट से। भाई कुछ सीखने को मिल रहा है तो भाई ये करना मुझे अच्छा लगता है कि भाई मतलब मैं कुछ कर पा रहा हूं, ठीक है, और आप भी यदि कुछ कर पा रहे हैं, कुछ सीख पा रहे हैं तो बेटर है, अच्छी बात। चलो भाई इसका आंसर देते तो जल्दी से। अब बैजनाथ जी कह रहे हैं ए, पुजारिया कह रहे हैं बी, मीनाल गर्ग बी, एंड भाई नीतीश कुमार ने कहा ए। अब देखते हैं भाई किसको वो याद है क्रम पूरा। Ruchi Purvanshi A, Priya A, Nisha Kumar, Nisha sorry Nikki Mishra C, and चलिए Nisha Chaudhary B, Mahvish B, Sahil Rathi B, Yashwant Singh B, Sharda Solanki B, sorry Sharda Solanki C. और जी हाँ, आंसर यहां पर जो सही है वो है ऑप्शन नंबर बी। जैसा कि अभी हमने देखा था, सबसे पहले हम रिसीव करते हैं, फिर रिस्पॉन्ड करेंगे, फिर उसको वैल्यू करेंगे। अब वैल्यू के अकॉर्डिंग हम ऑर्गेनाइज करेंगे और लास्ट में क्या हो जाएगा, हमारा करेक्टराइजेशन हो जाएगा। अब जो बी से अलग बोल रहे हैं वो एक बार दोबारा से इस चीज को समझें, देखें कि इनका क्रम आपको याद होना ही चाहिए। ये एग्जाम में आए हुए प्रश्न है, ठीक है जी। हाँ, सेकेंडरी लेवल भी है, एग्रीड, मान लिया, लेकिन स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव प्रीति कौशिक जी, स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव मतलब विशिष्ट उद्देश्य क्या है? जो विशिष्ट उद्देश्य अगेन कह रहा हूं वो इमीडिएट होता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, फर्स्ट बी एंड करेक्ट, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो भाई आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। सीरीज आपको याद रखनी चाहिए थी जिन्होंने भी इससे अलग कुछ भी कहा, ठीक है, बिल्कुल। चलिए आगे चलते हैं फटाफट से। उद्देश्यों के कथन के लिए प्रयुक्त व्यवहारगत पद जैसे परिवर्तन लाना, गणना करना, खोजना, निर्देशित करना, सॉरी निदर्शित करना, अनुरूपित करना, इंग्लिश में पढ़ देता हूं, ठीक है जी। Change, compute, demonstrate, discover, manipulate, modify, operate, predict, prepare, relate, show, solve etcetera pertain to which one of the following categories. किसमें आएंगे जल्दी से बता दो भाई। ये कीवर्ड्स होते हैं भैया, ठीक है, ये किस कैटेगरी में आएंगे फटाफट से बताइए क्या होगा। सुमन सुरोही कह रहे हैं डी, रुचि पूर्वांशी ए, साहिल राठी बी, शाबाश शाबाश, देखते हैं, गुरलीन ए, शाबाश, Priya A, Sharda Solanki B, Pooja Arya A and Jyoti Pandey D, शाबाश शाबाश शाबाश। एंड हाफ गेमर्स मतलब महविश कह रहे हैं C, Nikki Mishra A and Ritu Sharma A, Baijnath Chauhan A, Parul Malik B, Anju Nayak D. और बिल्कुल सही बात है भैया, यहां पर आंसर जो है डी एकदम सही है, ठीक है जी। शायद संतोष जी ने सबसे पहले आंसर दिया था, ठीक है, अगर दिया था तो भाई बता देना, बिल्कुल सही बात है भाई। अप्लाई करना, समझ के चलते हैं, आपने जो नॉलेज ली है उसको अप्लाई करना, ठीक है। आपने जो जमा घटा सीखा है अब आप उसको जाके शॉप पे जाके उसको अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर देख लेते हैं क्या कहते हैं, चेंज करना, ठीक है, कंप्यूट करना, अप्लाई तो कर रहे हो ना आप नॉलेज को। समझो एक बात को, आप नॉलेज को समझ के अब उसको अप्लाई कर रहे हो, किसमें, किसी चीज को डिमॉन्स्ट्रेट करना मतलब करके दिखाना किसी चीज को, आप अपने ज्ञान को अप्लाई कर रहे हो। कुछ चीज को डिस्कवर करना, आप मतलब फिर से खोज कर रहे हो, मतलब कुछ कर रहे हो, जहां पर कुछ करने कहा जाए वहां पे अप्लाई करना। मैनिपुलेट करना मतलब बदलना किसी चीज को, अप्लाई कर रहे हो। मॉडिफाई करना, अप्लाई करना। ऑपरेट करना मतलब किसी चीज को चला के दिखाना, अगेन आप अपने ज्ञान को अप्लाई कर रहे हो। प्रिडिक्ट करना, है ना, पूर्वानुमान लगाना, मतलब आपने जो नॉलेज है उसको आप अप्लाई कर रहे हो। पूर्वानुमान पूर्वानुमान लगाना भी तो अप्लाई अप्लाई करना ही हुआ ना, ठीक है। प्रिपेयर करना मतलब तैयारी करना, रिलेट करना दो चीजों को, दिखाना किसी चीज को, किसी को सोल्व करना। आपने कोई प्रश्न सोल्व किया तो आप अपने ज्ञान को अप्लाई ही तो कर रहे हो ना, उसका प्रयोग ही तो कर रहे हो। तो यही होगा हमारा आंसर, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही, ठीक है। समझो इन चीजों को, ये जो सारी चीजें हैं ये अप्लाई करने से है, एप्लीकेशन से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जो कीवर्ड्स है इनका आपको थोड़ा सा समझ लेना है कि भाई कौन सा कौन सा किस किस से रिलेटेड है, उसके बाद ही सोच समझ के आंसर देना है, ठीक है। और ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में बने हैं, याद रखना इन बातों को, ठीक है। चलिए भाई फटाफट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। द ऑब्जेक्टिव, एक ऑब्जेक्टिव दिया है भाई। At the end of this unit the students Students would be able to summarize the main events of a story in grammatical correct language belongs to which of the following level of cognition. उद्देश्य क्या है भाई? इस इकाई के पूर्ण होने पर शिक्षार्थी कहानी की मुख्य घटनाओं को व्याकरण शुद्ध रूप में संक्षिप्त कर सकेंगे। यह किस ज्ञानात्मक उद्देश्य से संबंधित है? आंसर दे दो फटाफट से, जल्दी से, क्या होने वाला है यहां पर? एप्लीकेशन, सिंथेसिस, इवैल्यूएशन या कॉम्प्रिहेंशन? कॉम्प्रिहेंशन। शाबाश शाबाश, जल्दी से आंसर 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 आंसर, फटाफट फटाफट फटाफट। भाई मृणाल गर्ग कह रहे हैं C, Suman Sirohi D, half gamers D and Gurleen B and Ruchi Purvanchi A, Sharda Solanki B and Baijnath Chauhan B, Nikki Sharma, Nikki Mishra भाई B and Ritu Sharma D. शाबाश शाबाश, Parul Malik A and Nisha Chaudhary B, Pooja Arya ने बदल कर कर दिया भैया D, Yashwant Singh B and Sahil Rathi D, Anjum Khan कह रहे हैं डी, कॉम्प्रीहेंशन कह रहे हैं भाई पूजा आर्य, लेकिन भाई यहां पर जो सही आंसर है अंजुम खान जी, आपका भी जो आंसर है थोड़ा सा डेविएट हो गया, गलत दिशा में जा रहा है। अब जो आंसर आने वाला है वो है ऑप्शन नंबर यहां पर बी। बी जो है भाई बिल्कुल सही है। अब देख लेते हैं सिंथेसिस करना क्या होता है। इसका आंसर सिंथेसिस क्यों हुआ, इवेल्युएट क्यों नहीं हुआ, कंप्रीहेंशन क्यों नहीं हुआ, एप्लीकेशन क्यों नहीं हुआ, देख लेते हैं क्या लिखा है। At the end of this unit, जब इस यूनिट का एंड होगा, the students would be able to summarise, students summarise कर पाएंगे, जो भी आपने सिखाया है उसको वो क्या कर पाएंगे, संक्षिप्त कर पाएंगे। और संक्षिप्त करने का मतलब कुछ बनाना, वो अपने आप से कुछ बना पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपने एक स्टोरी सुनाई, उसके बाद में आपको कि भाई अब इसकी समरी बताओ, तो समरी का मतलब क्या है कि पहले बच्चा उसको एनालाइज करेगा कि इसमें कौन से कौन से पॉइंट थे, कौन से कौन से अलग अलग भाई भूमिकाएं निभाने वाले थे, ठीक है, और उसके बाद में क्या करेगा, वो उसको समराइज करेगा। अपनी भाषा में बताना होता है समरी बनाना, समराइज करना, और अपनी भाषा में यदि कुछ बना रहा है, बनाने का मतलब ही क्या होता है, सिंथेसिस। मैंने कहा था फोटोसिंथेसिस से रिलेट करना, ठीक है। तो भाई समराइज यहां पर आपने देखा, able to summarise the main events of a story in a grammatical correct language. अब इससे पहले मैं एग्री करता हूं भाई, वो सिंथेसिस से पहले क्या क्या आ जाता है भाई, कंप्रीहेंशन भी होना चाहिए, अप्लाई करना भी आना चाहिए, सिंथेसिस भी होगा, लेकिन यहां पर इवेल्युएशन की बात नहीं आई है। तो ये तो मैं मानता हूं कि भाई आप में से किसी ने अगर सी कहा है तो भाई थोड़ा सा गड़बड़ जा रहा है, लेकिन आपने इस शब्द को नहीं देखा शायद ध्यान से कि वो संक्षिप्त कर सकेंगे। संक्षिप्त करने का मतलब अपने आप में क्या है, सिंथेसिस करना, कुछ नया बनाना, कुछ अलग बनाना, अपनी ओर से कुछ करना, ठीक है। तो क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मतलब सिंथेसिस करना या संश्लेषण करना। और बात समझ में आ रही तो एक बार करेंगे भाई थम्स अप, फिर चलते हैं फटाफट से। अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाया हूं मैं आपके लिए, ठीक है, देखते हैं आप कितने कर पाते हैं सही। ठीक है, आपने बहुत पढ़ा होगा Blooms Taxonomy के बारे में, ठीक है, मुझे पता है कि भाई आप सभी जो है सीटेट तो एटलीस्ट आपका है ही है सभी का, ठीक है, बहुत पढ़ा होगा, वहां पर भी जब आप कर रहे होंगे अपना कोर्स तब भी पढ़ा होगा, लेकिन आज हम पढ़ेंगे कुछ इस तरीके से, उसको अच्छे से समझेंगे कि एग्जैक्टली ये है क्या। ठीक है, चलिए देख लेते हैं भैया क्या है। After teaching the concept of square to class fifth students, uh, to class fifth students, a teacher asked students the following two questions. उन्होंने भाई दो प्रश्न पूछे, क्या क्या? What is the definition of a square? Draw a square. ठीक है, अब इसके हिसाब से बता दो भाई कौन सा कौन सा। Identify the level of cognitive development the two questions intend to measure. भाई क्या मेजर करना चाह रहे हैं ये दो प्रश्न। हाँ, डिप्लोमा में भी पढ़ा है, मैं तभी कह रहा हूं ना, डिप्लोमा में भी पढ़ा है भाई। प्रीति कौशिक ने कहा है ए एंड शारदा सोलंकी कह रहे हैं डी। शाबाश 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 शाबाश। निकी मिश्रा भी कह रहे हैं, हाफ गेमर्स कह रहे हैं भैया डी। देख लेता हूं भाई, शाबाश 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 शाबाश। क्या आंसर होने वाला है भाई? ज्योति पांडे कह रहे हैं बी एंड पूजा आर्य कह रहे हैं ए, बैजनाथ कह रहे हैं B B and Nitish Kumar C and Suman Sirohi B, Nisha Chaudhary C and Beena Saini D, Parul Malik A. Sir आपने नोट किया कभी कि आप कितना बिल्कुल बिल्कुल करते हो? हाँ मैं बिल्कुल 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 करता हूं। ठीक है, सही बात है, है ना। हाँ, नॉलेज ऑफ एंड एप्लीकेशन, ठीक है, निकी मिश्रा, चलिए भाई क्या है, ठीक है, तो भाई आंसर जो है B B B B B आ रहा है, लेकिन यहां पर जो सही आंसर है वो अभी जो मुझे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वो है गुरलीन का जो है ऑप्शन नंबर डी एकदम सही। ठीक है, चलिए, ठीक है, यहां पर जो आंसर है भाई ये पुल्ला टॉमस जी thanks कह रहे हैं भाई, thanks किस बात के लिए वो भी एक बार बता देना। ठीक है, तो भाई देखिए पहली बात क्या है, यदि हम किसी चीज की डेफिनेशन को बताते हैं, what is the definition of square, तो सीधी सी बात है ये चीज किससे रिलेटेड है, ये हमारे रिमेंबरिंग से रिलेटेड है, जिसको भाई 2001 में जो है, जैसे मैंने कहा भाई 1999 में उनकी डेथ हुई। ठीक है, थोड़ा सा मैं यहां पे बता देता हूं। ठीक है, उन्होंने क्या किया था, यहां पर था भाई नॉलेज, यहां पर था भाई अपना कॉम्प्रिहेंशन, यहां पर एप्लीकेशन, उसके बाद है भाई एनालिसिस, सिंथेसिस एंड इवेल्युएशन, ऐसा था ना। तो इसके अंदर जस्ट एक चेंज किया था, क्या कर दिया था, ठीक है, नॉलेज को कर दिया था भाई रिमेम्बरिंग, मतलब ये तो भाई याद करना है। ठीक है, अब आपको किसी की डेफिनेशन पता है या नहीं पता, ये तो रिमेम्बरिंग से रिलेटेड है ना, रिमेम्बरिंग से रिलेटेड है ना, ये कोई अंडरस्टैंडिंग थोड़ी है। आपने की एक आप आपने कहा कि भाई फलाने के डेफिनेशन बताओ और आपने बता दी, तो जरूरी थोड़ी कि आपको वो अंडरस्टैंडिंग भी हो, उसकी कॉम्प्रिहेंशन भी हो, आपको पता भी हो कि एग्जैक्टली इसका मतलब क्या है। नहीं, वो जस्ट डेफिनेशन पूछ रहा है। तो ये बात है किसकी, नॉलेज की।
सबसे निचला जो स्तर है उसकी बात है। उसके बाद में क्या है भाई, अब कह रहे हैं कि भाई ड्रॉ स्क्वायर, स्क्वायर को ड्रॉ करके दिखाओ, तो ये तो आपने सभी ने सही बताया था, एप्लीकेशन अप्लाई करके दिखाओ जो आपकी नॉलेज है उसको, ठीक है। तो मैं जो बताना चाह रहा था भाई, इसको कर दिया था भाई बदल के रिमेंबर, इसको बदल के कर दिया था भाई अंडरस्टैंडिंग, कंप्रीहेंशन को बदल के किया अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। आपके एग्जामिनेशन में वैसे 1956 से ही आने के पूरे पूरे वो है, ठीक है। और यदि आप कहेंगे तो भाई जो चार्ट है मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन को कर दिया अप्लाई, वहीं पर रहा ये, एनालाइ-, एनालाइजिंग जो भी था उसको कर दिया एनालिसिस, ठीक है, एनालिसिस को कर दिया एनालाइज, ठीक है। उसके बाद में यहां पर जो इवेल्युएशन था सबसे ऊपर वो आ गया यहां पर नीचे, मतलब इवेल्युएशन या इवेल्युएट करना, और लास्ट में उन्होंने कर दिया था क्रिएट करना, ठीक है जी। क्रिएट, क्रिएट को सबसे ऊपर लिखा, जो सिंथेसिस करना था उसको क्रिएट कर दिया था, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा आप याद रखेंगे। अब इसका जो आंसर है, श्याम सर कितने बजे आएंगे? ओह my God, आप एक बार है ना उसमें लाइव में देख लीजिए, मुझे भी लिटरली एग्जैक्टली नहीं पता है कि भाई टाइम क्या है क्लास का, ठीक है। आपके पास जो आया होगा ना वो, अ, नोटिफिकेशन, उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो भाई कुछ ऐसा रहता है, ठीक है। अभी जो क्लासेस का मेरा अपना इतना प्रेशर हो रखा है, लिटरली बता रहा हूं, मैं सब कुछ भूला बैठा हूं, खाना पीना, ठीक है, सोना, सब कुछ, ठीक है। तो भाई ऐसा कुछ है, ठीक है। तो भाई यहां पर नॉलेज और एप्लीकेशन रहेगा सही। आगे देखिए भाई फटाफट से बताइए अगला question, which of the following does not pertain to the objectives as an aspect of teaching some subject. निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी विषय के अध्ययन के पक्ष के रूप में उद्देश्यों से संबंधित नहीं है? क्लियर दिखाऊंगा आपको अगर आप कहें तो, अगर आप कह रहे हैं तो आपको क्लियर एक पिक्चर दिखा सकता हूं इसी से रिलेटेड। अगर आपको लगता है ऐसा कि भाई वो देखना है आपके लिए आवश्यक तो बता दीजिए, आई हैव द पिक्चर, मैं आपको दिखा देता हूं, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। आप चाहे तो, या फिर एक काम करते हैं, बढ़िया काम करते हैं, ठीक है। जो पिक्चर है ना, जो भी पिक्चर है वो जो मैं कह रहा हूं आपको, जो वो पिक्चर है मैं उसको डाल देता हूं अपने WhatsApp ग्रुप पे, ठीक है। ये जो हमारा WhatsApp का ग्रुप है उसके ऊपर भी, और जो है अपना क्या Telegram का जो ग्रुप है उस पर भी, दोनों पर ही वो पिक्चर डाल दूंगा, जिसके अंदर है भाई 1956 मॉडल दिया गया है और उसी के बराबर में 2001 मॉडल भी दिया गया है, ठीक है। वो वहां से आपको मिल जाएगा, ऐसे करके दो मिल जाएंगी, ठीक है। डाल देता हूं, कोई इशू नहीं। इसका आंसर भाई आ रहा है भाई सी भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, खुशबू पाल कह रहे हैं B and Pooja Arya C and Sandeep Kumar D, Beena Saini B. अरे वाह भाई, सबके अलग अलग आ रहे हैं, देख लेते हैं भाई। उद्देश्य विषय वस्तु के चयन के लिए संदर्भ प्रदान करते हैं, उद्देश्य व्यापक और सामान्य होते हैं, उद्देश्य संभावित उपलब्धि के बिंदु होते हैं, उद्देश्य तात्कालिक तथा प्राप्य होते हैं। क्या होगा भाई आंसर? हाँ आंसर भाई पारुल मलिक कह रहे हैं C and Deepa Kumari D and अभी देखते हैं किसका है आंसर भी, ठीक है जी। मोना कह रहे हैं C and Chandrabhan B and बिल्कुल भाई यहां पर जो मैं देख पा रहा हूं सही आंसर जो है फिलहाल जो स्क्रीन पर है वो है भैया चंद्रभान जी का जो है ऑप्शन नंबर बी।
ठीक है जी। और बी ऑप्शन क्या है, उद्देश्य व्यापक और सामान्य होते हैं। व्यापक और सामान्य का मतलब क्या है भैया, सामान्य और विशिष्ट होते हैं तब तो बात है सही, ठीक है, सामान्य और विशिष्ट होते हैं बात सही है, लेकिन ये क्या है, उद्देश्य व्यापक और सामान्य होते हैं, objectives are broad and general. Specific कहां गया, स्पेसिफिक तो एक आ गए, ठीक है। जब एंड आ जाता है तो इसका मतलब भाई इसके बाद कोई बात ही नहीं है। राम एंड श्याम मतलब दो ही आदमी है, आप समझ रहे हो। अगर हम बात करें कि भाई एक तो हम कहें राम श्याम एंड अदर्स, एक हम कहें राम एंड श्याम, ठीक है, तो इसका मतलब तो भाई इसके बाद कुछ है ही नहीं। तो भाई यहां पर आप देख रहे हैं व्यापक लिख दिया और सामान्य लिख दिया, जबकि सामान्य और विशिष्ट होना चाहिए था या ब्रॉड और नैरो होना चाहिए था, तब भी हम मान लेते, ठीक है। तो भैया ये चीज जो है वो गड़बड़ में है। पहली चीज देख लेते हैं भैया, ऑब्जेक्ट, उद्देश्य विषय वस्तु के चयन के लिए संदर्भ प्रदान करते हैं। भैया आप कौन सी विषय वस्तु चुने ये आपका उद्देश्य करता है ना। जैसे कि भाई मैंने सोचा कि भाई आज Blooms Taxonomy करते हैं, ठीक है, तो भाई मेरा उद्देश्य क्या था, विषय वस्तु के अकॉर्डिंग था ना, जो आपका जो सब्जेक्ट है, मतलब जो आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग। तो भाई विषय वस्तु का चयन किसके आधार पर हुआ, ठीक है, उद्देश्य के आधार पर, केवीएस का जो उसके आधार पर। उद्देश्य संभावित उपलब्धि के बिंदु होते हैं कि भाई ये करने से आपको संभावित उपलब्धि मिलेगी। मेरा ऐसा मानना है कि कम से कम दो क्वेश्चन तो आपको Blooms Taxonomy या इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स में से मिलने चाहिए, ठीक है। तो भाई ये क्या है, संभावित उपलब्धि है। उसके बाद तात्कालिक तथा प्राप्य होते हैं। जो उद्देश्य होते हैं वो तात्कालिक होते हैं तथा प्राप्य होते हैं, मतलब अटेनेबल गोल्स होते हैं जिसको आप सीख सकते हैं। जैसे कि अभी अगर मैं बात करूं, अभी हम बात करें Blooms Taxonomy की, तो मुझे पता है कि भाई ये इमीडिएट भी है, अभी आप साथ के साथ सीख रहे हैं, और क्या है, अटेनेबल भी है, आप सीख भी सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें तो सही है, लेकिन ये ब्रॉड एंड जनरल जो है थोड़ा सा गड़बड़ में जा रहा है, that's why ये होगा। जो नहीं है वो था ना, उद्देश्यों से संबंधित नहीं है, नहीं बताना था, that's why answer होगा ये, ठीक है। चलिए ओके, हाँ बहुत गलत हो रहे हैं आज तो, धीरे धीरे सही होंगे। मैं आप, अभी मैंने, आप मेरा पैटर्न समझ लो, शुरुआत में जो होगा वो मुश्किल मुश्किल प्रश्न आएंगे, बाद में बड़े इजी इजी आएंगे, ताकि आपको फील हो कि आह आ गया है ना, क्योंकि भाई अच्छे अच्छे प्रश्न सिखाने भी तो हैं आपको, ठीक है। अब सारे ही इजी इजी ले आएंगे तो गड़बड़ है, सारे ही मुश्किल मुश्किल ले आएंगे तब भी गड़बड़ है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने कुछ ऐसा किया है कि भाई मिक्स लेके चलते हैं। Dash refers to higher order of thinking which involves active control over the cognitive process engaged in learning. Identify the process referred to. क्या होगा भाई, देखते हैं इसका आंसर कौन देता है। पुजारी ने कहा डी। शाबाश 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 शाबाश, very good very good very good.
अरे अभी तो बहुत टाइम है भैया। अच्छा चलिए, हाँ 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 हाँ, अरे भैया देख रहे हो तो दो हाफ गेमर्स कह रहे हैं ए, नीतीश कुमार कह रहे हैं सी, बीना सैनी कह रहे हैं A and Puruchi Purvanchi C, Preeti Kaushik B, Sharda Solanki B, Ani A and Jyoti Pandey D, Nitish Kumar D, Ritu Malik B and Sandeep Kumar A, Ritu Sharma B and Baijnath A. ठीक है, Yashwant Singh B, Mona A and Deepa Kumari B. और जी हाँ, यहां पर जो आंसर है, यहां पर जो सही आंसर है मुझे स्क्रीन पर दिख नहीं रहा है। ठीक है जी, मुझे स्क्रीन पर अभी भी नहीं दिख रहा है। ठीक है, और वो आंसर सही है यहां पर भैया डी, ऑप्शन नंबर डी सही है। अभी मैं बता देता हूं क्यों। ठीक है जी, विक्की फिजिकल एजुकेशन जी स्वागत है आपका, लेकिन आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, मतलब मेटाकॉग्निशन। अब देख लेते हैं मेटाकॉग्निशन क्या है और कैसे है। मेटाकॉग्निशन के बारे में पहले भी मैं बात कर रहा हूं। मेटाकॉग्निशन का मतलब होता है भैया कॉग्निशन अबाउट कॉग्निशन। ठीक है जी, संज्ञान का संज्ञान होना, संज्ञान का कि आपका जो संज्ञान है वो कैसे कार्य करता है उसका संज्ञान होना, अपनी थिंकिंग की थिंकिंग होना, अपनी सोच की सोच होना। अब इस प्रश्न को पढ़ेंगे दोबारा। ठीक है, क्या है भाई, अगर मैं कहूं मेटाकॉग्निशन, इसको यहां पर एक बार रिप्ले यहां पर रख के फिर पढ़ के देखते हैं। Metacognition refers to a higher order thinking. Higher order thinking तो है भाई, है ना, हर किसी का काम थोड़ी है अपनी कॉग्निशन के बारे में सोच पाना। ठीक है, which involves active control, active control over the cognitive process. जब हम अपनी सोच को सोचते हैं तभी तो उसके ऊपर कंट्रोल कर पाएंगे। चीज को समझो, समझो। यहां पर क्रिटिकल थिंकिंग ये नहीं होती है, जिन्होंने भी ए कहा है, आलोचनात्मक चिंतन या समालोचनात्मक चिंतन ये नहीं है। मतलब क्या उससे आप अपनी आलोचनात्मक चिंतन से क्या आप अपनी सोच पर कंट्रोल करते हैं? आपसे प्रश्न पूछना एक बार, ठीक है। क्या प्रॉब्लम सॉल्विंग में, क्या जिन्होंने भी कहा बी, क्या प्रॉब्लम सॉल्विंग में क्या आप एक्टिव कंट्रोल करते हैं कॉग्निटिव प्रोसेस पे? ठीक है, या प्रोसेस स्किल्स में हम ऐसा करते हैं? भैया जो मेटाकॉग्निशन है उसका मतलब ही ये है कि जब हम अपनी सोच को समझना शुरू कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं फिर से कह रहा हूं, मेरा काम ही ये है, मेरा एक उद्देश्य रहता है कि भाई जो भी मेरे स्टूडेंट्स हैं मैं उनका मेटाकॉग्निशन डेवलप करूं। मेटाकॉग्निशन से क्या होगा, आप ये देखेंगे कि भाई मैं गलती कब करता हूं, कैसे करता हूं, कौन सा ऐसा प्रश्न आता है जो मुझे उलझाता है और किस कारण से उलझता हूं, और अगर आपने वो समझना शुरू कर दिया तो आप उलझना बंद हो जाओगे। ठीक है, आपका कंट्रोल हो जाएगा अपने कॉग्निटिव प्रोसेस के ऊपर। ठीक है, यहां पर यही लिखा है और इसी को क्या कहा जाता है, मेटाकॉग्निशन।
ठीक है, आप ये देखिए कि भाई आप गलती कहां पर करते हैं, क्यों करते हैं, कब करते हैं, मतलब यही क्या ये अपने कोग्निशन को समझना नहीं है, इसको जो है इसी को कहा जाता है मेटाकोग्निशन या कोग्निटिव अबाउट कोग्निशन। ठीक है, संज्ञान का संज्ञान होना। ठीक है, हायर लेवल का तो है ही ये, छोटे लेवल का थोड़ी है ये, बहुत ऊंचे लेवल की बात है भैया। ठीक है, बोलते भी ना मन जीते जगजीत, सेम वही चीज है यहां पर। जिसने अपने मन को जीत लिया, मन का मतलब जिसने अपनी सोच को जीत लिया, उसने पूरे जग को जीत लिया, है ना। गुरु नानक देव जी का कथन है, मन जीते जगजीत। ठीक है, चलिए आंसर मेटाकोग्निशन था, इसका बता दीजिए जल्दी से। Which of the following is the most effective way to help children develop social values? किसके द्वारा भैया आप सोशल वैल्यूज डेवलप करेंगे? पूजा डी ही तो था, नहीं भाई बाद में आपने बदल दिया। 2001 वाला कह रहे हैं भैया नॉलेज नहीं है, रिमेंबर है भैया। ठीक है, कंप्रीहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, मैं बता ही दूं क्या निक्की मिश्रा जी, चलो मैं बता देता हूं, कोई बात नहीं, 2001 वाला मैं बता देता हूं। ठीक है, बैजनाथ चौहान कह रहे हैं ए एंड पूजा आर्य कह रहे हैं D, Preeti Kaushik A and Jyoti Pandey A and Khushboo Pal C, Renu Yadav A and Vicky education कह रहे हैं डी। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, शाबाश शाबाश शाबाश। रुचि पूर्वांशी कह रहे हैं डी। चलो भी देख लेते क्या निम्नलिखित में से ऐसी सर्वाधिक प्रभावी विधि कौन सी है जिसका प्रयोग बच्चों में सामाजिक मूल्यों का विकास करने में किया जाता है? अध्यापक अपने आचरण को इस प्रकार प्रस्तुत करें ताकि वे उसके प्रतिरूप समझने लगे, उन्हें महान व्यक्तियों के विषय में बताना, अच्छी नैतिक कहानियां बताते रहना, समाज द्वारा स्वीकृत मूल्य और लोक लोक प्रथाओं में अनुशासित करना। यहां पर जो सबसे बेस्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्यों? क्योंकि भैया presenting one's own behaviour as a model, इससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता भाई। बच्चा जो होता है ना, बच्चा एक मतलब इमिटेट करता है, आप जैसे होंगे बच्चा वैसा ही करना शुरू कर देगा। तो यदि आप एक अच्छा रोल मॉडल बन के दिखाते हैं तो बच्चा अपने आप अच्छा होगा। उसके बाद में डी क्यों नहीं है, डिसिप्लिनिंग देम, आप समझ रहे हो, disciplining them in morals and values that the society recognises. देखिए मैं अगेन मैं ये कह रहा हूं कि भाई इंसानों में और भेड़ बकरियों में अंतर होता है, प्लीज समझिए। हमें सब, हम सबको एक जैसा नहीं बना सकते और ना सब एक जैसे होते हैं। ठीक है, तो मैं ये कहूंगा कि अगर ये ऑप्शन नहीं होता, ये ऑप्शन ज्यादा बेटर है, अगर ये ऑप्शन नहीं होता तब हम एक परसेंट इसको मान भी लेते कि भाई हाँ सोसाइटी के अकॉर्डिंग जो है एडजस्ट अडेप्ट करना, सोशलाइजेशन मुझे पता है, ठीक है। लेकिन ये जो ऑप्शन है कितना अच्छा जा रहा है कि भाई अध्यापक अपने आचरण को इस प्रकार प्रस्तुत करे ताकि वे उसे एक प्रतिरूप समझने लगे कि भाई हमें इसके जैसा ही बनना है।
इस तरीके का आचरण हो कितना बेटर है। क्या है भैया, प्रश्न देख लेते हैं भाई। ऐसी सर्वाधिक प्रभावी विधि कौन सी है, सबसे प्रभावी बतानी है, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं ये गलत नहीं है, लेकिन मतलब मैंने कहा ना कि अगर ये नहीं होता तो ये भी सही हो जाता। सर्वाधिक प्रभावी विधि कौन सी जिसका प्रयोग बच्चों में सामाजिक मूल्यों का विकास करने में किया जा सकता है, ठीक है। तो सबसे बेस्ट कौन सा होगा, हम स्वयं उनका प्रदर्शन करें तो बच्चा भी हो जाएगा, ठीक है जी। हाँ, रुचि पूर्वांशी जी कह रहे हैं सारे गलत हो रहे हैं, ठीक है। यही तो सिखाना है आपको कि गलत से सही कैसे होंगे, ठीक है। गलत हो रहे हैं अच्छी बात है, एग्जाम में ये चीजें अगर आती हैं तो सही होने वाली है फॉर श्योर, ठीक है। चलिए भाई फटाफट से आ जाते हैं। अब शिक्षा के विभिन्न उद्देश्य होते हैं। एक शिक्षक के नाते शिक्षा के उद्देश्यों के बारे में आपके विचार है कि शिक्षा के उद्देश्य क्या? इजी क्वेश्चन, फटाफट से आंसर दे दो। ये क्वेश्चन सभी का सही होने वाला है, जल्दी से बता दो भाई। <laughs> ऐसा भी नहीं है ज्योति पांडे जी, मैं इतना अच्छा भी नहीं हूं, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि बस कर रहे हैं टाइम पास, लेकिन इतना अच्छा नहीं हूं जितना आप कह रहे हैं, ठीक है जी। आप आंसर आ रहा है भाई B B B B B B B B B, सभी का आंसर। मैंने कहा ना ये आंसर ये सभी का सही होने वाला है। रुचि पूर्वांशी जी हो गया ना सही, बिल्कुल हाँ, एक दूसरे के पूरक होते हैं। अब आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा, हाँ चलो सही भी हो रहे हैं, ठीक है। चलो भाई अब सही होने शुरू हो गए हैं, ठीक है। ध्यान से देखते रहना और थोड़ा थोड़ा जो डोपामाइन का सिक्रेशन होता है ना माइंड में, उसका आनंद लेते रहना बस, ठीक है। एक दूसरे के पूरक होते हैं, अरे वाह भाई वाह, सबने सही बताया। आगे चलते हैं, ठीक है। जल्दी से बता दो शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए क्या, बताओ जल्दी से आप। अब आपको थोड़ा सा मतलब अब पहले आपने चीजों को सीखा, अब थोड़ा सा जो है चीजों को रिकॉल करने का और थोड़ा सा ये फील करने का अपना जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट होना भी जरूरी है भैया। केवल अगर हम मरे मरे मन से रहेंगे, अरे एक भी सही नहीं हुआ ये, वो भी फायदा नहीं है उस चीज का, है ना। छात्रों को जीवन के लिए तैयार करना, बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं देखो सभी ने आंसर दे दिया D D D D D D D. उद्देश्यों की बात चल रही है भाई, शिक्षा का उद्देश्य है तो जितने भी प्रश्न होंगे केवल उद्देश्यों से संबंधित होंगे, ठीक है। आज का उद्देश्य यही है, ठीक है। तो भैया छात्रों के जीवन के लिए तैयार करना, सिंपल सी बात है। बता दो जल्दी से, संज्ञानात्मक डोमेन में किस चरण से नीचे दिया गया प्रश्न संबंधित है? क्या निरंतर हाथ धोने से डायरिया रोगों की घटनाओं में कमी आती है? किससे रिलेटेड है ये? ये आया हुआ प्रश्न है, शायद ये सीटेट का क्वेश्चन है, आ, नहीं डी ट्रिपल एस बी का क्वेश्चन है। आंसर दे दो जल्दी से। Would frequent washing of hands results in reduction in incidence of diarrhoeal diseases? वैसे तो सभी आए हुए ही है, ठीक है। हाँ ऐसा कुछ नहीं है भाई, आपका लेवल जो है वो काफी ऊपर तक जा चुका है, ठीक है। फटाफट से देंगे आंसर भाई। Ruchi Purvanshi A, Nikki Mishra A and Nitish Kumar B, Bina Saini A, Pujari A, Nitu Nitu B and Ritu Sharma A, Deepa Kumari B and Parul Malik A, Minal Garg B and Jyoti Pandey A and शाबाश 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 शाबाश। यहां पर जो आंसर है वो है महवीश जी का जो अब आया है अभी, एंड रेणु यादव जी का मैं देख पा रहा हूं अभी, और मिनाल गर्ग का देख पा रहा हूं, बिल्कुल सही है। मतलब आंसर होगा अप्लाइंग, ऑप्शन नंबर बी सही है।
ठीक है, ए नहीं है, बी सही है, डी भी नहीं है, बी सही है प्रियंका राय जी। अभी देखते हैं क्यों नहीं है। ठीक है, क्या निरंतर हाथ धोने से डायरिया रोगों की घटनाओं में कमी आती है? ठीक है, आपने प्रश्न पूछा, ठीक है जी, किस चरण से संबंधित है। अब ये चीज जो है क्या समझ के कही जा सकती है? नहीं। क्या ये चीज इवेल्युएट करके कही जा सकती है? इस चीज को हमें अप्लाई करना होगा। जब हमने इस चीज को अप्लाई किया तब पाया कि भाई वो व्यक्ति जो हाथ धोते हैं उनको जो है डायरिया की प्रॉब्लम कंपैरेटिवली कम होती है, इन कंपैरेटिवली जो नहीं धोते हैं उनको ज्यादा होती है। ठीक है, मैं ये कहना चाह रहा हूं। ठीक है, तो ये जो चीज है ये अप्लाई करने की है, ना कि इवेल्युएट करने की। इवेल्युएशन बाद में होता है, एनालाइज करेंगे भाई क्यों। देखो अब यहां पर ये तो है ही नहीं कि भाई क्यों नहीं होता है, अगर क्यों होगा तो फिर हम एनालाइज करेंगे, ठीक है, उसके बाद में इवेल्युएट कर पाएंगे, क्योंकि भाई जो जर्म्स होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं वो खत्म हो जाते हैं, उससे भाई डायरिया नहीं होता है। ठीक है, वो इवेल्युएशन होगा। लेकिन यहां पर ये क्या है, क्या कमी आती है, इसको हम कैसे करेंगे भाई? अनुप्रयोग के द्वारा हम इसको कर सकते हैं कि आती है या नहीं आती है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यहां पर, अप्लाइंग। ठीक है, हाँ कराया था मैंने, याद आया, ऑप्शन नंबर बी है यहां पर सही। जल्दी से बता दो भाई, प्रभावी डोमेन में, हालांकि इसको प्रभावी लिखते हैं, भावात्मक डोमेन लिखना चाहिए। ठीक है, in the affective domain abstract knowledge is built at the level of, abstract knowledge किस लेवल पर बनेगी, फटाफट से बता दो, जल्दी से आंसर दे दो फटाफट से, शाबाश शाबाश, जल्दी आंसर क्या होने वाला है। वेरी गुड, सी हंड्रेड परसेंट कह रहे हो भाई, अरे वाह, सभी का C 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 C. Yashwant Singh ji D नहीं, आंसर सी ही है यहां पर, कैरेक्टराइजिंग। मैंने लिखा भी था वहां पे कि जब वो चीज हमारे करेक्टर में आ जाती है, जब हम उसी में रच बस जाते हैं, जब वो हमारा ही अंग बन जाता है, हम वही बन जाते हैं और वो हम बन जाते हैं, तो हम क्या आ जाते हैं भैया, कैरेक्टर में आ जाते हैं उसी के। जैसे मैंने एग्जाम्पल भी दिया था भाई, mathematization of the child is characterization. ठीक है, तो भैया यहां पर क्या है, एब्स्ट्रैक्ट हो जाती है चीजें। ठीक है, हम चीजों को उसी तरीके से देखना, सोचना, समझना कर शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो आंसर भाई सी है, मैक्सिमम ने दिया है सही एकदम। ठीक है, चलिए भाई आगे देख लेते हैं जल्दी। In Bloom's hierarchy skills are associated with, Bloom के अनुक्रम में कौशल जुड़ा है किससे? इजी क्वेश्चन, फटाफट से आंसर आना चाहिए भाई, फटाफट से, जल्दी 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 आंसर।
पूजा आर्य ने कहा D, Beena Saini D and Gurleen C and अरे भाई प्रीति कौशिक इतनी बार कर देते हैं एकदम सब भाग जाते हैं, है ना। B and Nitish Kumar D and शाबाश शाबाश शाबाश, ऑल द एबो। अरे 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 भाई, अरे भाई, अरे भाई, ऐसा क्यों कर रहे हो, ठीक है। मिनाल गर्ग भी डी कह रहे हैं, मोना भी डी कह रहे हैं, पारुल मलिक डी कह रहे हैं, निक्की मिश्रा डी कह रहे हैं, ऑल ऑफ द एबो भाई विक्की फिजिकल एजुकेशन कह रहे हैं, नीतू नीतू डी कह रहे हैं, अनी और निशा चौधरी इस समय पर स्क्रीन पर कह रहे हैं बिल्कुल सही आंसर क्या है भैया, साइकोमोटर डोमेन। अरे भाई प्रश्न को देखो, ब्लूम्स आया के skills are associated with, skill आपने किसमें पढ़ा था, कौशल किसमें पढ़ा था, स्किल्ड मूवमेंट्स किसमें पढ़ा था आपने? क्या आपने स्किल जो है वो कोग्निटिव डोमेन में पढ़ा था? क्या आपने स्किल जो है वो अफेक्टिव डोमेन में पढ़ा था? या स्किल या कौशल आपने साइको मोटर डोमेन में पढ़ा था? देखो मनोग्रामक डोमेन लिख दिया यहां पर, है ना, कुछ भी लिख देते हैं। साइकोमोटर से याद रखना है भैया, साइकोमोटर डोमेन में आपने नहीं पढ़ा कि कौशल होता है। मैंने कहा कि भाई टाइपिंग करना कौशल होता है, पढ़ाना कौशल होता है, साइकिल चलाना कौशल होता है, ड्राइविंग करना कौशल होता है। क्या ये सभी चीजें डूइंग एस्पेक्ट से नहीं है? और डूइंग एस्पेक्ट से मतलब क्या है भाई, साइकोमोटर डोमेन से है, मोटर मतलब चलाना, ठीक है। हाँ क्वेश्चन ही नहीं पढ़ा सही से, हाँ बिल्कुल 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 मिनाल गर्ग जी, यहां पर तो मत पढ़ो, कोई बात नहीं, एग्जाम में बिल्कुल सही से पढ़कर ही आंसर देना है, गड़बड़ मत कर देना, ठीक है जी। राधे राधे गुरुजी मिश्रा बी फाइव क्लासेज जी कह रहे हैं जी, राधे राधे आपको भी, ठीक है भाई। थोड़ा सोच समझ के, ठहर के, ठंडी जो मतलब क्या बोलते हैं, ठंडे दिमाग से, ठीक है, तब जो है आंसर दें। साइकोमोटर डोमेन है, स्किल की बात चल रही थी यहां पे आंसर, ठीक है, ये आ गया समझ में? हाँ मोना जी भी, आपको भी आ गया। चलो फटाफट से बता देते हैं भाई, एक निष्कर्ष की वैधता को जांचना ब्लूम के वर्गीकरण में किस वर्ग में आएगा? निष्कर्ष की वैधता को जांचना, testing the legitimacy of a conclusion will fall in which category of Bloom's taxonomy? फटाफट से आंसर जल्दी से। Simran Sarohi D and Nisha Chaudhary D and Himanshu Sharma D, sorry B and Gurleen D and Khushboo Pal D. Evaluation कह रहे हैं भाई, evaluation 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 D D D D D D D D D, बिल्कुल सही बात है भाई, ठीक है जी। विक्की फिजिकल एजुकेशन जी बी नहीं होगा, आंसर होगा डी। क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, जांच रहे हैं। जांचना, जांचने का मतलब क्या होता है, टेस्ट करना। टेस्ट करने का मतलब क्या होता है, इवेल्युएट करना, है ना। हम क्या कर रहे हैं, उसका मूल्यांकन कर रहे हैं, उसको इवेल्युएट कर रहे हैं, है ना। लिखा भी होगा टेस्टिंग, अरे लिखा तो है टेस्टिंग, आप टेस्ट कर रहे हैं, टेस्ट करने का मतलब क्या, इवेल्युएट कर रहे हैं आप, है ना। तो भाई आंसर क्या होगा, इवेल्युएशन, ऑप्शन नंबर डी सभी का आया है एकदम सही। चलिए भाई फटाफट से चलते हैं आगे। बीएस ब्लूम के शैक्षिक उद्देश्यों के वर्गीकरण में निम्न में से कौन कौन सा ज्ञान क्षेत्र नहीं है, कौन सा नहीं है भैया? अरे फालतू प्रश्न जल्दी से आंसर दे दो, ठीक है। तब तक आप आंसर देते हैं तब तक मैं ही इसको टिक करके चलता हूं आगे। ये वाला नहीं है भाई, आपको पता है कॉग्निटिव भी होता है, अफेक्टिव होता है, साइकोमोटर होता है, ये कोई नहीं होता है। आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी ही है सही। आगे चलते हैं जल्दी से, निम्नलिखित में से कौन सबसे व्यापक है? कौन सा सबसे व्यापक है भाई? Objective, aim, specific objective, instructional objective. जल्दी से दे दो आंसर इसका फटाफट से। हाँ, सभी का आंसर डी ही आना था, बिल्कुल सही, ठीक है। अब इसका आंसर बताएं कौन है जी। प्रश्न के माध्यम से ब्लूम ने दी निशानी। संजीव सर आपका दिल हिंदुस्तानी। <laughs> अरे भाई ये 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 गजब था, ठीक है जी। हाँ, ऑप्शन आ रहा है भाई D D D, Pooja Arya कह रहे A, Ruchi Purvanchi A and Nikki Mishra D and Parul Malik D, Suman Sirohi ने कहा B, Mona D and Yashwant Singh D, Ritu Malik D and Renu Yadav D and Baijnath Chauhan कह रहे हैं बी एंड भाई वेरी गुड भाई Sharda Solanki A and Jyoti Pandey B, half gamers D and Preeti Kaushik D. और भाई यहां पे एक बात को समझ लो ध्यान से, इसका answer option number B aim, ठीक है जी, एम, ठीक है जी, एम। एम का मतलब होता है भैया लक्ष्य, ये लिखा हुआ लक्ष्य। एक होता है उद्देश्य, उद्देश्य छोटा होता है, सबसे व्यापक जो सबसे बड़ा है, सबसे बृहत है वो, ठीक है जी। अब मैं कहूंगा कि एक लक्ष्य होता है, ठीक है। मेरा लक्ष्य क्या है भाई? मेरा लक्ष्य ये है कि भाई मुझे एक अच्छा अध्यापक बनना है, मान के चलते, डजेंट मैटर कि सरकारी या कैसा, ऑनलाइन की ऑफलाइन, लेकिन एक अच्छा अध्यापक बनना है, ये मेरा लक्ष्य हो सकता है। लेकिन अगर बात करें ऑब्जेक्टिव्स की, तो मेरा आज का ऑब्जेक्टिव है क्या कि भाई मुझे आपको Blooms Taxonomy सिखाना है, है ना, ये मेरा उद्देश्य है। उद्देश्य क्या होते हैं भाई? छोटे छोटे स्टेप्स होते हैं अपने लक्ष्य तक पहुंचने के। अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए जो आप छोटे छोटे स्टेप्स लेते हैं ना, उनको उद्देश्य कहा जाता है। लक्ष्य जो होता है वो एक होता है, फाइनल होता है, अल्टीमेट होता है, लेकिन उसके लिए बहुत सारे हजारों उद्देश्य होते हैं छोटे छोटे, जिनके द्वारा हम अपने लक्ष्य तक पहुंचते हैं। इस बात को आप समझिए। ज्योति यादव जी नमस्ते, ठीक है जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अधिक जानकारी के लिए ब्लूम से संपर्क करें। चलिए जी, ठीक है। तो भाई आंसर यहां पर क्या है? ऑप्शन नंबर बी एकदम सही। बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है, अगर आ रही तो भाई एक बार ऐसे करके आ, मतलब थम्स अप करके और चलते हैं आगे फटाफट से, ठीक है। लक्ष्य जो होता है वो एक होता है, ऑब्जेक्टिव जो होते हैं वो डेली बदलते रहते हैं, ठीक है। विशिष्ट भी होते हैं, इंस्ट्रक्शनल भी होते हैं, उद्देश्य, उद्देश्य छोटी चीज है, है ना, एम जो है वो बड़ी चीज है, ठीक है। चलिए आगे चलते भैया फटाफट से। अभिवृत्ति, अभिरुचि एवं मूल्य निम्न में से किस क्षेत्र में आते हैं? फटाफट से देंगे आंसर, जल्दी से आंसर क्या होने वाला भाई आपका? बता दो भैया, बता दो आंसर, बता दो। शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर किसके मतलब attitude, interest and values are reflected by किसमें? अरे आंसर आ रहा है भाई, सी भी आ रहा है, ए भी आ रहा है, बी भी आ गया, अरे सारे आ गए भाई। गुरलीन कह रहे हैं अफेक्टिव एंड नीतीश कुमार कह रहे हैं सी एंड बैजनाथ ए कह रहे हैं मतलब कॉग्निटिव, सी होगा कह रहे हैं भाई, एंड अफेक्टिव कह रहे हैं पूजा आ रही है, एंड विक्की कह रहे हैं भाई ए, एंड निक्की मिश्रा कह रहे हैं ए, प्रीति कौशिक कह रहे हैं सी अफेक्टिव एंड भाई सी सी सी, मिनाल गर्ग अनी एंड भाई Nisha Chaudhary C and Ritu Malik A, Mona C, sorry to say Ritu Malik ji, answer यहां पर क्या होगा? सी होगा, भावनात्मक क्षेत्र होगा भैया, भावात्मक क्षेत्र। ठीक है जी भाई, मेरा इस चीज में इंटरेस्ट है, ये किससे रिलेटेड है? आपके ज्ञान से नहीं, आपके भावों से। मुझे काम करना अच्छा लगता है, ये किससे रिलेटेड है? आपके भावों से, है ना। आपका किसी चीज के प्रति, किसी वस्तु के प्रति, किसी पर्सन के प्रति क्या एटीट्यूड है, क्या दृष्टिकोण है, आपके क्या भाव है, वो बात है। आप किसी चीज की कितनी वैल्यू करते हैं, आप किसी चीज का कितना मूल्य करते हैं, अगेन वो भी जुड़ा है किससे? आपके भावों से। ठीक है, तो आंसर यहां पर होगा option number C, affective domain, एकदम सही। ठीक है जी, हाँ बिल्कुल सही बात है। ठीक है जी, तो भाई यहां पर क्या होगा? अफेक्टिव डोमेन होगा। ठीक है, चले आगे, चलिए। प्रदर्शनी या विज्ञान मेले से विद्यार्थियों की जो दक्षता बढ़ती है वह है कौन सी दक्षता बढ़ती है भैया? जल्दी से बता दो आंसर। शाबाश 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 शाबाश, आंसर जल्दी से फटाफट। प्रदर्शनी या विज्ञान मेले से विद्यार्थियों की जो दक्षता बढ़ती है कौन सी होगी भाई? ज्ञान होगा, समझ होगा, उच्च दक्षताएं होगी, कोई नहीं होगा। चलिए भाई B B B B B and C C C भी आ रहा है भाई जी। अरे भाई क्या क्या लिख रहे हो, बिल्ली ने छींका है, अद्भुत तरीका है, गजब कर रहे हो भाई तुम तो शायरी में। ठीक है चलो, हाँ भाई आंसर जिन्होंने भी दिया ऑप्शन नंबर बी एकदम सही कह रहे हैं। उससे क्या होगा, उनका समझ होगी, बढ़ेगी और वो उस चीज को अनुप्रयोग कर पाएंगे। देखिए भाई यहां पर बात है प्रदर्शनी या विज्ञान मेला। जब हम विज्ञान मेले में जाते हैं या किसी प्रदर्शनी में जाते हैं तो पहली बात तो जब हम चीजों को होते हुए देखते हैं तो उससे हमारी समझ बढ़ती है। ठीक है जी। एंड सेकंड थिंग क्या होता है, हम उसको अप्लाई भी कर सकते हैं। अच्छा चीजें ऐसी भी होती है, हम उस चीज का प्रयोग भी कर सकते हैं अपनी रियल लाइफ में। दैट्स वाई कंप्रीहेंशन भी होगा और एप्लीकेशन भी होगा, दोनों ही है एकदम सही। ठीक है जी। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी दिया है, बिल्कुल ठीक बात है भाई। आगे चलते हैं फटाफट से। क्या है, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहां परिभाषित किया जा सकता है? आंसर जल्दी से, इजी क्वेश्चन, फटाफट से आंसर देंगे भाई।
चलो कुछ तो ठीक हो रहे हैं, अरे सारे ठीक होंगे भाई, चिंता ना करो, ठीक है। चीजें आसान ही होती हैं, बस उनको थोड़ा सा समझना पड़ता है, ठीक है। चलिए भाई आंसर आ रहा है ए ए ए एंड बी भी आया है, उसके बाद में भाई बी बी, अरे संतोष पाल जी कह रहे हैं एंड पूजा आर्य प्ले ग्राउंड में, एंड ज्योति पांडे कह रहे हैं ए, मतलब भाई हाँ खेल के मैदान में, मतलब भाई अरे भाई <laughs> ठीक है। रितु मलिक कह रहे हैं ए एंड हिमांशु शर्मा कह रहे हैं सी, प्रियंका राय कह रहे हैं बी, शाबाश मोना कह रहे हैं बी एंड वेरी गुड भाई। यहां पर जो सही आंसर है वो है जिन्होंने भी दिया है ऑप्शन नंबर बी एकदम सही, ठीक है जी। बी जो है भाई वो आंसर है, यहां पर ए वाला नहीं है, प्लेग्राउंड आंसर नहीं है। क्यों नहीं है वो भी बता देता हूं भाई। प्रश्न में क्या पूछा गया है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट कहा गया है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक विकास कहां पर देखा जाएगा, क्लासरूम में नहीं देखा जाएगा भाई। अगर पूछना हो कि ये जो बच्चा है पढ़ाई में कैसा है, आपको पूछना है कि भाई ये बच्चा पढ़ाई में कैसा है, तो आप टीचर से पूछोगे या आप पीटीआई से पूछोगे, मतलब पीटी जो फिजिकल ट्रेनर है उनसे पूछोगे, ठीक है। आपको पता है भाई मेरे हिसाब से तो टीचर से पूछेंगे, मतलब जो क्लास और जो क्लास टीचर उनसे और ज्यादा पूछोगे, ठीक है। या फिर आप स्कूल में पूछोगे या फिर जहां पे वो शाम को खेलने जाता है उस टाइम पे पूछोगे। शाम को मान लो चलते हैं भाई बच्चा किसी प्लेग्राउंड में खेलने जाता है और वहां पे जो कोच है आप उनसे पूछोगे कि भाई बच्चा पढ़ाई में कैसा है, या स्कूल में जाके आप पूछोगे कि भाई बच्चा कैसा है पढ़ाई में, क्योंकि संज्ञानात्मक विकास की बात चल रही है ना, ठीक है। तो भैया ये वाला आंसर होगा सही, ये नहीं है, ठीक है। हाँ बी ऑप्शन ठीक बा, ठीक है। आज मेरा कॉग्निशन काम नहीं कर रहा <laughs> चलिए कोई बात नहीं, कॉग्निशन काम करेगा, ठीक है, कोई बात नहीं भैया, जरूर करेगा, ठीक है। अब फटाफट से चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाँ स्कूल में भी तो खेल होता है, खेल होता है, लेकिन क्या हम इसको छोड़कर इस पे चले जाएं? आप खुद से बताइए, क्या ऐसा पॉसिबल है कि हम इस चीज को तो छोड़ दें और इसको कह दें कि हाँ यहां पर तो होता है लेकिन यहां पर नहीं होता है? समझो इस बात को, ठीक है भाई। मेनली तो हम यहां पर देखेंगे ना कि भाई क्लासरूम में कैसी परफॉर्मेंस है या स्कूल में क्या है, है ना, वो देखेंगे ना एग्जैक्टली अगर समझे तो, ठीक है जी। चलो कोई बात नहीं, हाँ ठीक है, चलो जल्दी से बताइए भाई। हाँ हिमांशु सर की क्लास है चार बजे, स्टूडेंट्स को मैंने दिया है बता जी, बिल्कुल भाई हिमांशु सर की क्लास चार बजे है, वो आपको पढ़ाते हैं जीके, ठीक है। आज शायद ईवीएस की क्लास है, ठीक है, तो भाई जबरदस्त क्लास होती है उनकी, तो आप जरूर क्लास में रहें। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, चलिए। अरे भाई मैं कर रहा हूं, फोन कर रहा हूं भाई, रुको थोड़ी सी देर रुक जाओ, इतने फोन मत करो मुझे। हाँ चलिए, हाँ ठीक है भाई, यहां तक बात। हाँ हाँ, क्या है भाई आंसर क्या आ रहा है भाई? ए ए ए मिश्रा जी शायर है क्या? बड़े वाले शायर लग रहे हैं मुझे तो। ठीक है, ऑप्शन नंबर भाई ए ए ए आ रहा है। गुरलीन ने कहा है बी, बाकी सभी का भाई बीना सैनी, यशवंत सिंह एंड हरिपाल भोकर एंड रितु मलिक, हिमांशु शर्मा, सभी का आ रहा है ए। कौन सा सीखने का क्षेत्र है? एक्सपेरी, एक्सपेरिमेंटल है, अफेक्टिव है, spiritual. Which of the following domain of learn. अरे भाई क्या कर रहे हो? ए ए कर रहे हो, सीखने का क्षेत्र है, ओहो अफेक्टिव डोमेन। हम कर रहे हैं भाई Blooms Taxonomy, समझो चीज को, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं? Which of the following is domain of learning, सीखने का कौन सा डोमेन है? अब हमने तीन डोमेन पढ़े हैं। पहला कॉग्निटिव डोमेन, सीखना ही तो होगा वो भी भाई, हम अगर जो अफेक्शन है वो भी तो सीखना पड़ता है, जो हमें साइकिल चलाना था वो भी तो सीखना पड़ता है, ठीक है। लर्निंग का कौन सा डोमेन है? अब आप कह रहे हैं एक्सपेरिमेंटल या स्पिरिचुअल या प्रोफेशनल, नहीं भैया, अफेक्टिव डोमेन। अभी तो हमने पढ़े तीन, एक कॉग्निटिव डोमेन पढ़ा, एक अफेक्टिव डोमेन पढ़ा, एक हमने साइकोमोटर डोमेन पढ़ा, ठीक है जी, बात समझ रहे हो? ठीक है, तो आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी है, यहां पर अफेक्टिव डोमेन रहेगा आंसर। जिन्होंने भी इससे अलग कहा था वो थोड़ा सा समझ के चलेंगे। प्रश्न कुछ ऐसे भी घूम के आ सकते हैं जो आपको घुमा सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा जो है एक्सपीरियंस से भी तो लर्निंग होती है, लेकिन डोमेन की बात करो भैया, डोमेन, ये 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 शब्द पकड़ना है बस, ये शब्द पकड़ना है, डोमेन। तीन डोमेन की बात की थी हमने, कौन से कौन से? कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर, ठीक है। इसकी तो हमने बात ही नहीं की, एक्सपेरिमेंटल डोमेन नहीं होता है, ठीक है, हाँ ठीक है, बात समझ में आ रही है? हाँ, आगे चलते हैं जल्दी से। चलो शाबाश, आंसर देंगे भाई इसका नेक्स्ट क्वेश्चन का। व्यवहार का करना पक्ष डैश में आता है। अब आपको थोड़ा सा अच्छा अच्छा फील होने वाला है, सभी का आंसर आने वाला है बिल्कुल सही। जल्दी से आंसर, शाबाश, जल्दी से आंसर। साहिल राठे ने कहा D, very good very good very good. अरे भाई सुमन सिरोही कह रहे हैं बी एंड जान जान के गलत कर रहे हो क्या भाई? Sharda Solanki D and Nitish Kumar B. अरे भाई क्या कह रहे हो, लैक्टिक एसिड से बनती दही है, बी ऑप्शन सही है। आंसर बताओ क्या है? यशवंत सिंह कह रहे हैं ए एंड भाई संतोष पाल कह रहे हैं डी एंड रेणु यादव कह रहे हैं सी एंड चलिए भाई फटाफट फटाफट से आंसर भाई हाफ गेमर्स कह रहे हैं डी। और यहां पर जो आंसर है भैया करना, डूइंग एस्पेक्ट, डूइंग एस्पेक्ट, करना एस्पेक्ट किससे होगा? करना एस्पेक्ट होगा भैया ए से, कोनेटिव डोमेन। क्या मैंने नहीं बताया कोनेटिव आए या साइकोमोटर आए या सेंसरी आए, एक ही रहेगा।
या कोनेटिव डोमेन आ जाए, या साइकोमोटर डोमेन आ जाए, या सेंसरी डोमेन आ जाए, तीनों का मतलब एक ही है। अब एग्जामिनर ने इसको कोनेटिव लिख दिया तो आप क्यों घूम रहे हो भैया, इसका आंसर ए ही नहीं होना चाहिए, समझ के चलो, ठीक है। अफेक्टिव डोमेन करने का पक्ष नहीं है, वो एक मतलब फीलिंग्स का पक्ष है, ठीक है। अफेक्टिव डोमेन क्या है, फीलिंग्स से रिलेटेड है। कोग्न-, अच्छा, कोग्निटिव डोमेन क्या है भैया, संज्ञान से रिलेटेड है। और ये साइकोलॉजिकल लिखा है, साइकोमोटर नहीं लिखा। अगर साइकोमोटर होता ये उलझाने के लिए लिखा था बी, जिन्होंने भी बी आंसर दिया था थोड़ा सा एक बार देखना, ठीक है। तो भाई साइकोलॉजिकल डोमेन उलझाने के लिए दिया था और आप कुछ कुछ उलझ गए हैं जी, ठीक है। चलिए भाई, ठीक है, तो यहां पर जो आंसर होगा कोनेटिव डोमेन ऑफ लर्निंग रहेगा, ठीक है जी। हाँ, दही हो गया दिमाग का। अभी दही के बारे में उन्होंने कहा था लैक्टिक एसिड से बनी है, मतलब दही बन, बनी है और ऑप्शन बी सही है, कुछ ऐसा उन्होंने कहा था, ठीक है। लॉजिक बेस्ड ऑन कॉग्निशन, हाँ ठीक है। तो भाई आपको बात समझ में आ रही है, और अगर समझ में आ रही है तो भाई एक बार थम्स अप जरूर करेंगे, और बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है, ठीक है। आंसर क्या है, गतिक, गतिक भी तो लिखा था यहां पे, करना, ठीक है। चिंतन अनिवार्य रूप से है एक क्या, अरे वाह अब आ रहा है बढ़िया, ठीक है। चलिए जल्दी से आंसर। अरे भाई मैं बता रहा हूं Blooms Taxonomy को समझ पाना इतना आसान नहीं है, ठीक है, इसीलिए मैं ऐसे ऐसे टॉपिक उठा रहा हूं ताकि आपको ये वहां पर काम आए, ठीक है। मैं जीन पियाजे की बात ही नहीं कर रहा हूं, ठीक है, वो सबको आता है, मुझे पता है। इसका आंसर बता दो। अरे वाह वाह वाह, गजब आ गया, गजब गजब गजब, सभी का आंसर ए, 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 अरे वाह शाबाश, बहुत अच्छा कर रहे हो, ठीक है जी, सच में क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, अरे करना पड़ता है भाई, ठीक है। चलो, संसाधन प्रकरण पर पाठ योजना बनाते समय आपका पहला सोपान क्या होगा? While preparing a lesson plan on the topic resources, what will be your first step? क्या होगा? Select teaching aids, frame objectives, go through the topic many times, prepare introductory questions. क्या होगा आंसर? जल्दी से बता दो इसका आंसर क्या होने वाला है, फटाफट फटाफट साहब। चलो आंसर दे दो भाई जल्दी से। भाई शायरी इतनी ना करो, मैं आ, चलो B B B B B B B, अरे वाह देखो सभी का आ गया ना सही, A B A, option number B एकदम सही। फ्रेम ऑब्जेक्टिव, सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव्स बनाएंगे, उद्देश्य रखेंगे कि भाई हम कोई भी लेसन, कोई भी लेसन हुआ अगर प्रिपेयर कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, हमारा क्या उद्देश्य है उसको लेकर, क्या हमारे ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्यों का हमें क्या करना पड़ेगा, निर्धारण करना पड़ेगा, ठीक है जी। हाँ बिल्कुल, 4 पीएम स्टेटिक जीके की क्लास रहने वाली है भैया, ठीक है, आप सभी क्लास में जरूर आना। आगे चलते हैं, ठीक है। ब्लूम और दूसरे लेखकों के अनुसार शैक्षिक उद्देश्यों का क्षेत्र अथवा प्रवर्ग कौन सा सही नहीं है?
According to Bloom Bloom and other authors. ये कैसे बच गया भैया, ये ठीक किया तो था मैंने, फिर भी रह गया, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था। इसको मैं नीला कर देता हूं, ये लो, ब्लूम एंड अदर ऑथर्स, ये भी मैंने हटाया था, ठीक है। शैक्षिक उद्देश्यों का क्षेत्र अथवा प्रवर्ग कौन सा नहीं है? शाबाश, जल्दी से दे दो आंसर भाई। ए, ए, ए बिल्कुल सही है, इजी क्वेश्चन, आंसर सभी का सही आना ही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक राजनीतिक क्षेत्र की बात ही नहीं की है, बाकी तीनों की बात की, संज्ञानात्मक, भावात्मक, मनोप्रेरक तीनों की बात की है, बिल्कुल सही आंसर। उसके बाद में नेक्स्ट देख लेते हैं, संज्ञानात्मक क्षेत्र का उच्चतम स्तर क्या है? फटाफट से आंसर, शाबाश जल्दी से, वेरी गुड वेरी गुड। देखते हैं दे पाता है कौन आंसर। और भाई पांच मिनट बचे हैं, मेरे पास आ चुका है मैसेज, और ठीक है जी, इसके बाद एक दो क्वेश्चन और कर लेते हैं, अब आपको अच्छा अच्छा सा फील होने वाला है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, क्या आ रहा है आंसर भाई? D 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 answer है एकदम बिल्कुल सही, ठीक है जी। भाई इवैल्यूएशन जो है हाईएस्ट पे था, टॉप मोस्ट पोजीशन पे था, यहां पर क्या था हमारा लास्ट में इवैल्यूएशन था, मूल्यांकन था, ठीक है जी, 1956 मॉडल में, ठीक है जी। और 2001 मॉडल में क्या आ गया था यहां पर, यहां पर आ गया था क्रिएट, ठीक है, याद रखना थोड़ा सा, ठीक है जी। 2001 में यहां लिख देता हूं 2001, यहां पर लिख देता हूं 1956, ठीक है। तो इसको याद रखना थोड़ा सा, evaluation will be our answer, ठीक है जी। चलिए, हाँ बिल्कुल भाई, बोरिंग नहीं लगे, अच्छी बात है। व्यवहार का करना पक्ष इसमें सम्मिलित है। अब गलती मत करना भैया, अब गलती मत करना, जल्दी से दे दो आंसर। निशा चौधरी ने कहा ए एंड संतोष पाल कह रहे हैं सी। शाबाश शाबाश शाबाश, जल्दी से आंसर दे भाई, वेरी गुड वेरी गुड। बीना सैनी कह रहे हैं Gurleen A and Minal Garg A and Suman Sirohi A and Jyoti Pandey A and शाबाश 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 शाबाश। उच्चतम स्तर मूल्यांकन है, बिल्कुल सही बात है। और भाई बीच बीच में हंसाने का कर रहे हैं मिश्रा जी, ठीक है। चलो भाई आंसर क्या है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए। अभी भी गलत कर रहे हो खुशबू पाल जी, प्रियंका राय जी, ऐसा ना करो मेरे साथ, ठीक है भाई। अभी हमने क्या देखा कि करना पक्ष, करना मतलब डूइंग एस्पेक्ट जो होता है, ये जो यहां पर लिखा है डूइंग एस्पेक्ट, ठीक है, ये किसमें था अब तो बता दो, साइकोमोटर डोमेन, मनोशारीरिक शारीरिक, अब तो कोनेटिव भी नहीं लिखा, ठीक है जी। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है जी बिल्कुल। चलो फटाफट से इसका भी आंसर दे दो भाई। उच्चतर माध्यमिक प्राथमिक चरण में विज्ञान पढ़ाने का निम्न में से कौन सा मुख्य उद्देश्य है भाई? विज्ञान क्यों पढ़ाएं, बताओ क्या उद्देश्य है, जल्दी से बता दो।
शाबाश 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 शाबाश, आंसर आंसर आंसर, बिल्कुल हिमांशु शर्मा जी आप राइट। अब इसका आंसर दे दो जल्दी से, इजी क्वेश्चन, फटाफट से आंसर आएगा सभी का सही, बिना Saini B, very good very good, शाबाश। ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, तब आप करोगे मुझे याद और कहोगे कि हाँ सर ने ये चीजें करवाई तो थी। ठीक है जी, B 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 B, Khushboo Pal ji answer B है, तर्क संगत सोच को प्रोत्साहन देना। बिल्कुल देखिए भैया, इस बात को समझिए, जो विज्ञान है वो तार्किक होता है, तर्क पर चलता है और हमें तर्क पर चलना चाहिए। ये हमें विज्ञान सिखाता है, क्योंकि चीजें जो है कोज एंड इफेक्ट से रिलेटेड होती है, कारण तथा प्रभाव होता है, बिना कारण के कुछ भी नहीं होता है, ये सिखाता है हमें विज्ञान। ठीक है जी, तर्क संगत सोच को प्रोत्साहन देता है क्या? विज्ञान। ठीक है जी, अंत में दिए हुए अभ्यास सुलझाने की क्षमता का भी, अरे नहीं, ये हमारा लक्ष्य थोड़ी है कि भाई जो चैप्टर के लास्ट में एक्सरसाइज दी गई है वो कर पाए बच्चे, बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, चलिए ठीक है, उसके बाद में बता दिए चिंतन होता है क्या, फालतू प्रश्न है ये, आंसर है सभी को पता है। ठीक है, शिक्षा में मानव क्षमता का विकास क्या है, ये बता दो जल्दी से, फटाफट से दे दो भाई इसका आंसर। शाबाश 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 शाबाश। हाँ, मैथ्स और साइंस तर्क पर आधारित है। अरे भैया मैथ्स अपने आप में एक साइंस का पार्ट है, है ना, एमएससी मैथमेटिक्स होती है, है ना। चलो भाई शाबाश, इसका आंसर क्या आने वाला है भैया? इसका आंसर है भैया सी सी सी, अरे सी आएगा भाई, सभी को पता है। वैयक्तिक और सामाजिक उद्देश्य दोनों ही होते हैं। मानव क्षमता का शिक्षा में मानव क्षमता का विकास क्यों होता है? वैयक्तिक और सामाजिक उद्देश्यों के पूर्ति के लिए। ठीक है, एक और प्रश्न, लास्ट प्रश्न करते हैं, उसके बाद में हम चलते हैं क्लास से। ठीक है, टाइम हमारा लगभग लगभग हो ही चुका है, तो जल्दी से देंगे भाई। बच्चे के बच्चे को भावी जीवन के लिए तैयार करने के लिए शिक्षा उद्देश्य है कि शिक्षा का उद्देश्य है कि बच्चे को इसमें तैयार करना है, किसमें तैयार करना है? बच्चे को इसमें तैयार करना है, इसमें मतलब इनमें से किसमें? योग्य व्यवसाय, अध्ययन का कोई व्यवहारिक पाठ्यक्रम, भावी जीवन से स्थितियों का सामना करना। बकवास प्रश्न है। ठीक है, आंसर क्या है? सी आएगा सभी का सही। ठीक है, एक और प्रश्न कर लेते हैं भाई, इजी क्वेश्चन था, थोड़ा सा आपके लिए कोई अच्छा प्रश्न आता है तो उसके बाद हम चलेंगे। अध्यापन का उद्देश्य होना चाहिए क्या? स्वाभाविक आशा और सीखने की योजना को बढ़ाना, पाठ्य पुस्तक से पाठ को पढ़ाना, कक्षा कार्य का परीक्षा देना, ऊपरी बी और सी दोनों। क्या होगा? शाबाश शाबाश, आंसर आंसर क्या होगा भैया? ऑप्शन नंबर हरेंद्र मलिक कह रहे हैं ए, रुचि पूर्वांशी सी कह रहे हैं, नितिन बागड़ी डी कह रहे हैं, पूजा आर्य ए कह रहे हैं। आंसर जो है भैया ए है यहां पर सही। पाठ्य पुस्तक से पाठ पढ़ाना उद्देश्य नहीं है हमारा, वो हमें करना पड़ता है। उद्देश्य क्या है? बच्चों की स्वाभाविक आशाओं और सीखने को योजना, सीखने की योजना को बढ़ाना।
ठीक है जी, उसके लिए हमें पाठ्य पुस्तक का सहारा लेना पड़ता है, वो हमारा उद्देश्य नहीं है। ठीक है जी, कक्षा कार्य, गृह कार्य, प्रयोजन देना, परीक्षाओं का आयोजन, ये हमारा उद्देश्य नहीं है भाई। हमारा उद्देश्य क्या है? स्वाभाविक आशाओं और सीखने को योजना को बढ़ाना, ये हमारा उद्देश्य है। ठीक है, आगे देख लेते हैं उद्देश्य को किस रूप में सार्थक होना आवश्यक है ताकि अधिगम प्रभावी हो सके। लास्ट क्वेश्चन, इजी है, टफ है, जो भी है, ट्रिकी है, जो भी है, उसके बाद हम चलते हैं। ठीक है, उद्देश्यों का किस रूप में सार्थक होना आवश्यक है ताकि अधिगम प्रभावी हो सके, अध्येताओं की आवश्यकताएं तथा प्रयोजन। इंग्लिश में पढ़ देता हूं, learners need and purposes, the curricular objectives, the standard of the school, intellectual ideas involved. क्या होगा आंसर? इजी क्वेश्चन, अगेन सभी का आंसर बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए एकदम सही बात है। ठीक है भाई, तो भाई आज हमने बात की Blooms Taxonomy के बारे में, इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में। होपफुली आपने आज बहुत कुछ सीखा होगा, जाना होगा, और अगर आपने जाना है, सीखा है, तो आज हम फिर से मिलते हैं 9 से 11, जहां पर हम करेंगे सोल एक और मॉक टेस्ट। ठीक है, और उस मॉक टेस्ट में हम पूरे सिलेबस से जो है क्वेश्चंस लेके आएंगे। ठीक है, और नया सेटअप आपने कल देख ही लिया, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हम चलेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं शाम को 9 से 11, और अभी भी आपको जुड़े रहना है क्लास में 6 बजे तक, जो कि केवीएस पॉइंट ऑफ व्यू से चल रही है, डेडिकेटेड क्लासेस चलती हैं। तो भाई मिलते हैं शाम को 9 से 12 KVS 2023 की तैयारी के लिए। तब तक के लिए thank you so much, have a nice day, bye bye.